राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक लड़की की बड़ी दुख भरी कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक गांव में सुमति नाम की लड़की रहती थी। उसके परिवार में सुमति, उसकी माँ और उसके बाबूजी, भैया और भाभी और भैया भाभी के दो बच्चे। सुमति बहुत ही खूबसूरत और समझदार थी। घर का काम हो या पढ़ाई हो, वह सब कुछ निपुणता से करती थी। हर काम में वह परफेक्ट थी और बहुत ही खूबसूरत थी। घर में सभी का मन लगा के रखती थी। वह बहुत ही हंसमुख स्वभाव की थी। सुमति अब दसवीं कक्षा में पढ़ती थी। घर के काम में भी वह भाभी का हाथ बटाती थी। रोज स्कूल जाना और पढ़ना उसे सबसे ज़्यादा पसंद था। एक रोज जब सुमति अपने स्कूल से घर पहुंची तो गांव के पंडित जी उनके घर आए हुए थे। माँ और बाबूजी पंडित जी के साथ में बैठे हुए थे। सुमति ने पंडित जी को देखा तो उन्हें नमस्ते किया। पंडित जी बोले, आजा बिटिया, मैं तो तेरे बारे में ही बात कर रहा था। सुमति आश्चर्य से बोली, पंडित जी मेरे बारे में क्या बात करनी है? आपके तो बगीचे भी नहीं हैं आम के, जो आप मेरी शिकायत लेके आए हैं, और मैंने तो आपके बगीचे के आम भी नहीं तोड़े। पंडित जी सुमति की बात सुनकर हंस पड़े और बोले, सुमति बेटा तू बहुत ही चंचल हो गई है, इसलिए एक लगाम लेके आया हूँ। सुमति फिर बोली, क्या, कैसा लगाम? उन्होंने बोला, तुम्हारी शादी के लिए रिश्ता लाया हूँ। यह सुनकर सुमति चौंक गई। सुमति और कुछ कहती इससे पहले ही सुमति की माँ बोली, अंदर जाओ सुमति, बड़ों के आगे अपनी शादी की बात नहीं सुनते। सु, सुमति अपने गुस्से और दुख का घूंट पीकर रह गई। भाभी आई और बोली, क्या हुआ, शादी के नाम से इतना गुस्सा क्यों हो रही हो? सुमति कुछ भी नहीं बोली, बस पलंग के कोने पर जो लकड़ी लगी हुई थी उसको ऐसे मसल रही थी जैसे बस अभी तोड़ के दम लेगी। भाभी फिर बोली, अरे शादी तो सबको करनी पड़ती है, मेरी तो नौवीं कक्षा में ही हो गई थी। सुमति की आंखों में आंसू आ गए। भाभी ने बोला, सुमति खाना खा लो। तो सुमति बिना कुछ बोले और मुंह ढककर पलंग पर लेट गई। थोड़ी देर में ही उसे नींद आ गई। थोड़ी देर बाद उसकी माँ आई और वो सुमति के सिर पर हाथ फिराते हुए बोली, सुमति बेटा उठ जा, शाम हो गई है। सुमति की आंख खुली, फिर उसे याद आया, अरे वो ऐसे क्यों सो गई। वो अपनी माँ के गले लगकर बोली, माँ मैं क्या तुम्हारे लिए इतनी बोझ हो गई हूँ जो तुम मुझे इतनी जल्दी भेज रही हो? अभी तो दसवीं कक्षा की परीक्षा भी नहीं दी है मैंने।
तब उसकी माँ मुस्कुराते हुए बोली, हमारी सोन चिड़ैया उड़ना चाहती है तो मना किसने किया है? शादी हो जाने दे, गौना थोड़े ही ना कर रहे हैं अभी, गौना पूरे दो साल बाद करेंगे, तब तक जी भर के पढ़ लेना। सुमति बोली, माँ इतने कम समय में मेरी पढ़ाई पूरी नहीं होगी, बारहवीं के बाद भी तो पढ़ना है। माँ बोली, बेटा पर बारहवीं के बाद तो गांव में कॉलेज ही नहीं है, कैसे पढ़ोगी? सुमति बोली, माँ मैं शहर जाया करूँगी। माँ यह सुनकर हंसने लगी और बोली, बेटी आज तक कोई लड़की गांव की बाहर पढ़ने नहीं गई जो तुम जाओगे। सुमति बोली, तो क्या हुआ माँ, मैं चली जाऊंगी तो मैं भी इस काबिल बनूंगी और आप लोगों का नाम रोशन करूंगी। माँ ने कहा, हमारा नाम तो तुम ससुराल में जाके भी रोशन कर सकती हो। अब स्कूल के कपड़े बदल कर खाना खाओ और अपने बाबूजी को भी दे के आओ। पता है ना बेटी, वो तुम्हारे ही हाथ से खाना लेते हैं। सुमति अपने मन को मारकर वहाँ से गई और बाबूजी के लिए खाना लेके आई और वहीं उनके पास बैठ गई और हाथ से का जो पंखा था उससे हवा करने लगी। थोड़ा संकोचते हुए बोली, बाबूजी वो पीछे वाले घर की महुआ है ना, उसकी शादी उसके घर वालों ने उसके बीस साल होने पर कराई थी और हमारे स्कूल में जो दूसरे गांव की प्रधान की लड़कियां आती हैं उनकी शादी भी उन्नीस साल के बाद हुई थी। पिताजी एक एक निवाला अपने में मुंह में रखते जा रहे थे। सुमति की किसी भी बात का कोई जवाब नहीं दे रहे थे। जब खाना खा लिया तो पिताजी बोले, देख बेटा, लड़की का असली घर उसका ससुराल होता है। और अब वह क्या बोले, बेचारी चुप हो गई और चुपचाप खाने की थाली उठाकर कमरे से बाहर आ गई। सभी से बातें करके उसने देख लिया था उसने, पर कोई भी उसकी बात सुनने और समझने को तैयार नहीं था। वो बिना कुछ खाए ही सो गई। अगले दिन वह स्कूल के लिए तैयार होने लगी। दो चोटी बना रही थी, तभी उसकी भाभी बोली, अब चली जाओगी, जब शादी पक्की हो जाएगी तब घर का काम सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा घर पर ही रहना होगा। सुमति चिल्लाकर बोली, नहीं करनी शादी मुझे, नहीं जाना कहीं भी। और उसने स्कूल बैग लिया और घर से निकल गई। उसकी भाभी ने काम सिखाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा घर पर रहने के लिए बोला था। उसके जाते ही उसकी भाभी बोली, देखो माँ जी, ससुराल जाएगी तो कैसे रहेगी इतने गुस्से में। उसकी माँ मुस्कुराते हुए बोली, बहू सब सीख जाएगी, घर बार अच्छा मिल रहा है, लड़का अस्पताल में कंपाउंडर है, तीन साल सुमति से बड़ा है तो क्या हुआ, हमारी सुमति खुश रहेगी। सुमति अपने स्कूल में भी आज उदास सी थी। उसकी सहेलियां उससे पूछ रही थी, क्या हुआ सुमति? उसने सबको सब कुछ बताया तो सहेलियां उसे छेड़ने लगी, तो तुम उनके ख्यालों में खोई हुई हो।
छुट्टी में रास्ते में आते हुए आम का बगीचा देख उसकी सहेलियों ने इशारों में पूछा, चले क्या? पहले तो सुमति ने मना कर दिया, पर आम के बगीचा को देखकर उसके मुंह में पानी आ गया। सभी लड़कियां दबे पांव बगीचे में पहुंची। दीवार के पीछे से बगीचे में झांकती हुए बोली, काका तो सो रहे हैं, घर पर पता चला तो बहुत मुसीबत हो जाएगी। दबे पांव वे अंदर आ गईं। सुमति पेड़ पर चढ़ गई और पके पके आम तोड़कर नीचे गिराने लगी। नीचे खड़ी उसकी कुछ सहेलियां आम अपने बैगों में भर रही थीं और एक लड़की पहरा दे रही थी। तभी आवाज़ आई, कौन है यहाँ? सभी लड़कियां घबरा गईं और चिल्लाती हुई कहने लगी, सुमति जल्दी नीचे आ जा, काका आ गए हैं। जल्दी जल्दी के चक्कर में सुमति के पैर में चोट लग गई। सारी लड़कियां वहां से भाग गईं। फिर घर आकर काका ने सुमति की शिकायत करते हुए सुमति के बाबूजी से बोले कि देखो सुमति ने आज फिर हमारे बाग में चोरी की है। सुमति के बाबूजी बोले, अरे भाई इसकी शादी करने वाले हैं और ये तो अपना बचपना ही नहीं छोड़ रही। कभी बाग से आम चुराती है, कभी झूला झूलना, कभी ट्यूबवेल पर खेलना, पता नहीं कब समझेगी बड़ों की बातें। बाबूजी ने सुमति को बुलाया और पूछा, काका क्या कह रहे हैं सुमति, तुमने आम तोड़े हैं इनके बगीचे से? सुमति ने ना में सिर हिलाते हुए बोली, नहीं बाबूजी, मैंने इनके बगीचे से कोई आम नहीं तोड़े, काका जी झूठ बोल रहे हैं। तो वे कहने लगे कि देखो मेरी उम्र हो गई है, मैं झूठ बोलूँगा? तो सुमति बोली, हाँ काका जी, देखो उम्र तो हो चली है ना आपकी काका जी। काका ने गुस्से में बोला, अच्छा बड़ी सयानी हो रही है, तो बता तेरे पैर में चोट कैसे लगी? सुमति हकलाते हुए बोली, वो तो वो मैं झटके से जो रास्ते में पत्थर आ गया और फिर मुझे चोट लग गई। काका बड़बड़ाते हुए वहां से चले गए और सुमति को भी बाबूजी से डांट पड़ी। अगले दिन माँ बोली, वो प्रधान जी का लड़का आया था, लड़के के वधू आगमन पर जो होने वाली दावत और समारोह में काम करने के लिए हमें जाना है। प्रधान जी की लड़के की वधू का आगमन होने वाला है। सुमति बोली, माँ फिर तो मैं भी चलूंगी। माँ ने मना करते हुए बोला, अगर वो लड़का देखने ना आ रहा होता तो जरूर लेकर जाती। सुमति ने फिर बोला, तो ठीक है मैं भी स्कूल जाऊंगी। माँ बोली, नहीं मना कर दिया ना, कोई स्कूल नहीं जाएगी, लड़का आने वाला है तुझे देखने, लड़के वालों को देखने आना है, इसलिए घर में रहना है। तभी बाबूजी आए और वो बोल दे, क्या बहस चल रही है? सुमति बोली, बाबूजी मैं जब तक आ जाऊंगी ना, जब तक लड़का वाले आएंगे, मुझे स्कूल जाने दो। बाबूजी ने कहा, ठीक है, पर कोई शरारत मत करना सुमति, अब की बार सीधे घर आना, बगीचा या कहीं और मत चले जाना।
सुमति खुश होते हुए बोली, हाँ बाबूजी, माँ आप कल दावत से आना तो खाने को अच्छी अच्छी चीज़ें ले आना। सुमति ने अपनी माँ से कहा तो उसकी माँ बोली, ठीक है, तुझे देखकर लगता ही नहीं घर में दो छोटे और भी बच्चे हैं, उन बच्चों से भी ज़्यादा बचपना तो तुम में है। सुमति बोली, तभी तो मना कर रही हूँ माँ, मत करो ना मेरी शादी। सुमति की चोटी उसकी माँ ने पकड़ी और बोली, शादी तो होके रहेगी, अब अपनी शरारत बंद कर। और अगली सुबह सुमति जो स्कूल जाने के लिए तैयार होने लगी। भाभी ने मसाला पीसते हुए फिर बोला, याद है ना सुमति, आज जल्दी आना है और तैयार भी होना है तुम्हें, अच्छे से लड़का वाले कार से आएंगे, समय से घर आ जाना। सुमति बोली, याद है मुझे भाभी, आ जाऊंगी समय से। माँ आई और सुमति को कुछ रुपए देते हुए बोली, आते समय मंगत की दुकान से मिठाई और रास्ते से फल ले आना मेहमानों के लिए। सुमति रुपए गिनते हुए बोली, माँ दस रुपए और दे दो ना। माँ ने बोला, वो क्यों? तो सुमति बोली, वो पानी बतासा खाना है, बहुत दिनों से खाए नहीं है। माँ ने कहा, घर जल्दी आना है, खाने पीने में समय मत खराब कर, लड़कियों को तीखा चटपटा कम खाना चाहिए। सुमति बोली, क्या सारे नियम लड़कियों के लिए हैं माँ, लड़कों के लिए कुछ नहीं है? माँ बोली, ज़्यादा मास्टरनी ना बन जा, स्कूल के लिए देर हो रही है, जा। सुमति बोली, ठीक है मत दो, और मुंह फुला के स्कूल जाने लगी। घर के द्वार पर बाबूजी खाट पर बैठे हुए थे, हुक्का पी रहे थे और चुपचाप सब सुन रहे थे। सुमति को जाते देखकर बाबूजी बोले, रुक जा सुमति, यहाँ आ। सुमति बाबूजी के पास आई। बाबूजी ने उसे तीस रुपए दिए और बोले, ये ले, अपनी माँ को मत बताना और अपनी भाभी और उनके दोनों लड़कों लव और कुश के लिए भी ले आना। सुमति के चेहरे पर खुशी छा गई। वो खुशी खुशी स्कूल जाने लगी। तभी अपनी सहेलियों के साथ जाते हुए रास्ते में बातें कर रही थी। तभी आशा उसकी सहेली बोली, आज तो प्रधान जी के यहाँ बहुत बड़ी दावत है, सुमति तू भी चलना साथ में। सुमति उदास होते हुए बोली, नहीं आशा, माँ ने घर जल्दी आने को कहा है, मुझे देखने के लिए लड़के वाले आ रहे हैं। तो उसकी दूसरी सहेली पुष्पा बोली, ओहो, तो होने वाले जीजा जी आ रहे हैं। सभी सहेलियां सुमति को छेड़ने लगी। सुमति ने बोला, ठीक है, जब तुम लोगों का नंबर आएगा तब मैं बताऊंगी तुम्हें। और स्कूल बातें करती हुई पहुंच गई। इस, स्कूल पहुंचकर सब अपनी पढ़ाई में लग गईं। छुट्टी होने पर सुमति ने मंगत के यहाँ से मिठाई ली और फिर सेब, अनार और केला लेके पानी पूरी के ठेले के पास पहुंचकर जल्दी जल्दी मुंह में पूरी डालने लगी और घर के लिए पानी जो बोतल में जो पैक करा लिया और एक लिफाफे में जो उसने पूरी बंधवा ली। सहेलियों के साथ घर की ओर आने लगी। उसकी सहेलियों ने बोला तो सुमति, क्या तुम अपनी पढ़ाई अब छोड़ दोगी और आगे नहीं पढ़ोगी? सुमति बोली, नहीं, माँ ने कहा है कि गौना दो साल बाद करेंगी। सुमति की सहेलियां बोली, सुमति तुम थोड़ी देर रुको, बस हम थोड़ी देर में आते हैं। सुमति ने बहुत मना किया, वो नहीं मानी। तो सुमति वहीं खड़ी रही और अपनी सहेलियों का इंतजार करने लगी। तभी एक कार बहुत तेज रफ्तार से सुमति के बराबर से निकली। रास्ता कच्चा और पानी भरे होने के कारण कार की तेज रफ्तार से रास्ते का पानी सुमति के ऊपर उछल कर गिर गया। सुमति गुस्से में तिलमिला गई और तेजी से बोली, आंखें बंद करके गाड़ी चलाता है क्या? दोनों हाथों में सामान वो और मुंह भी साफ नहीं कर पाई थी। थोड़ी देर में पुष्पा और आशा आई। सुमति को देखकर बोली, ये कैसे हुआ? और हंसने लगी। सुमति बोली, सामान पकड़ पहले, फिर दांत दिखाना। सुमति के पास खेत में चल रहे ट्यूबवेल से जो मुंह धोया और बड़बड़ाती हुई बोली, अगर ये बंदर मुझे मिल गया ना तो ऊपर से नीचे तक इसे कीचड़ में डुबो दूंगी। फिर सभी घर की ओर बढ़ने लगी। रास्ते में वही कार दिखाई दी। सुमति बोली, यह वही कार है, अब देखना मैं इससे कैसे बदला लेती हूँ। आशा बोली, सुमति तुझे जो लड़का देखने आने वाला था कहीं यह वही तो नहीं? सुमति बोली, अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, भाभी ने कहा था लड़का कार से आएगा। थोड़ी देर सोच के बोली, फिर तो और भी अच्छा है, इसे मैं यहीं से वापस भेज देती हूँ। वो सभी लड़कियां उसके पास गईं और कच्चे रास्ते में जगह जगह पानी भरा हुआ था। सुमति और साथ की सभी लड़कियां उसके पास आईं और दूसरी ओर मुंह करे हाथ में मोबाइल लिए हाथों को ऊपर आसमान की ओर करे हुए वह मोबाइल को घुमा रहा था। जैसे उसकी नज़र सुमति पर पड़ी, अपना चश्मा उसने निकाला और एक टक सुमति को देखने लगा। सुमति ने बोलना शुरू किया, आप गांव में किसी से मिलने आए हैं? पर वो लड़का कुछ नहीं बोला, बस सुमति को देखता रहा। सुमति ने फिर बोला कि आपने जो किसी के घर आए हैं, किसी को देखने आए हैं? वो लड़का थोड़ा हड़बड़ा के बोला, हाँ जी, मैं वो किसी से मिलने जा रहा हूँ, उनके यहाँ शादी। इतने पर ही सुमति बात काटते हुए बोली, तो आप वहाँ जा रहे हैं? वो लड़का बोला, जी हाँ, पर कोई पता बताने के लिए नहीं मिल रहा और प्यास भी बहुत तेज लगी है, कहीं दुकान भी नहीं कि पानी की बोतल ले सकूं। सुमति के मन में तरकीब सूझी। अपनी बोतल जिसमें उसने पानी बतासे का भरा हुआ था उस लड़के की ओर बढ़ाते हुए बोली, ये लीजिए पानी, बिल्कुल शुद्ध और शीतल है। और पुष्पा बोली, पर सुमति ये तो। तभी सुमति ने उसके चुप रहने का इशारा किया, उसकी बात को काट दिया। वो लड़का बोतल खोलते हुए बोला, thank you so much girls. Sumati शरारत भरी मुस्कान से उसे देख रही थी। जैसे ही उस लड़के ने एक घूंट पिया, उसने मुंह बनाते हुए पानी बाहर निगल दिया और बोला, इतना तीखा पानी, और बेचैनी से खांसने लगा। मौका देखकर सुमति ने उसके कदमों में अपना पैर फंसा दिया। वो सीधे पानी भरे हुए गड्ढे में जा गिरा। सभी लड़कियां उस पर हंसने लगी। तभी सुमति ने उसकी ओर अपना हाथ बढ़ाया और सहारा देकर खड़ा किया और बोली, देखो शहरी बाबू, आपकी कार से भी मेरे ऊपर रास्ते का पानी छिटक गया था, मैंने तो बस उसका बदला लिया है। अब इस गांव के बाहर इतनी सेवा हुई है तुम्हारी, तो सोचो गांव में कितनी होगी। भलाई तुम्हारी इसी में है कि यहीं से अपने घर चले जाओ, नहीं तो आप तो खुद समझदार हो। सुमति इतना बोलकर घर की ओर चल दी। रास्ते में आशा ने सुमति से बोला, सुमति क्या वो लड़का वापस चला जाएगा? पर वो लड़का है बहुत सुंदर, तेरे बाबूजी को पता लगाना इन सब बातों का। तो वह कहने लगी, सुमति देख आशा, अब इस गांव के बाहर उसकी इतनी सेवा हुई है तो सोचो गांव में कितनी हुई होगी उसकी। उसकी भलाई तो इसी में है कि वह यहीं से घर चला जाए, नहीं तो वह आप तो खुद समझदार हो। सुमति इतना बोलकर घर की ओर चल दी। सुमति इतना बोलकर घर की ओर चल दी। रास्ते में आशा ने बोला, सुमति क्या वो लड़का सच में वापस चला जाएगा? पर वो लड़का वैसे देखने में बहुत सुंदर है, तेरे बाबूजी को अगर इस बात का पता चला ना तो वे बहुत नाराज होंगे। सुमति बोली, आशा तुझे लड़का पसंद है तो तेरे घर रिश्ता भिजवा देती हूँ। इतना बोलकर सभी लड़कियां हंसने लगी। घर पहुंचकर सुमति मन ही मन बहुत खुश थी। वो बोली, भाभी मैं सामान ले आई हूँ, देख लेना कुछ कम तो नहीं है, और मैं अभी हाथ मुंह धो लेती हूँ, आप मुझे तैयार कर देना अच्छे से। उसकी भाभी कुछ नहीं बोली और वो हाथ मुंह धो के सुमति आ गई। भाभी ने बोला, माँ ने तुम्हें प्रधान जी के यहाँ हो रही दावत में बुलाया है। सुमति बोली, पर भाभी आज तो लड़के वाले आने वाले थे ना। भाभी ने बोला, हाँ सुमति, लेकिन अब वो नहीं आ रहे आज। वो सुमति मनी मन खुश हो रही थी और बोली, क्यों भाभी? तो उसकी भाभी बोली, उसे आज छुट्टी नहीं मिली नौकरी से, अब वो इतवार वाले दिन आएगा। सुमति यह सब सुनकर चौंक गई। वो सोचने लगी, जब वो लड़का आज।
सुमति यह सुनकर बिल्कुल चौंक गई। वो सोचने लगी, जब वो लड़का आज आया ही नहीं तो वो कौन था जिसे वह परेशान करके आई थी। सुमति के मन में अब यही सब सवाल घूम रहे थे। भाभी ने फिर बोला, जा नहीं रही क्या प्रधान जी के यहाँ? सुमति बोली, जा रही हूँ ना, दोनों बच्चे कहाँ हैं? भाभी, सुमति ने चारों ओर देखते हुए बोला तो भाभी बोली, वो भी वहीं गए हैं। सुमति तैयार होकर प्रधान जी के घर पहुँची, जहाँ उनका घर फूलों और झालरों से सजा हुआ था। एक और बहुत ही स्वादिष्ट पकवान बन रहे थे, जिनकी खुशबू हर जगह फैल रही थी। बहुत बड़े घर के लोग आए हुए थे। सभी ने कीमती कपड़े और गहने पहने हुए थे। सुमति इन सब में खोई हुई थी। तभी सुमति की माँ ने उसे पीछे से आवाज़ लगाई, सुमति! सुमति का माँ की आवाज़ पर ध्यान नहीं गया। माँ पास आके उसके कंधे पर हाथ रखकर बोली, सुमति कहाँ खो गई? कब से बुला रही हूँ? सुमति बोली हाँ माँ, मैं आपको ही जो ढूंढ रही थी। तो उसकी माँ बोली, एक काम कर, यह फूलों की टोकरी उठा और पूजा के पास रखिए जहाँ पूजा होनी है। सुमति ने जो फूलों की टोकरी उठाई और पूजा के पांडाल की तरफ़ चल दी। टोकरी ऊपर तक फूलों से भरी हुई थी। धीरे धीरे वह उसे उठाकर चल रही थी, तभी वो किसी से टकरा गई। सुमति के हाथ से टोकरी नीचे गिर गई और सारे फल और फूल बिखर गए। सुमति बिना उस इंसान को देखे गुस्से में बोलने लगी, आँखें बंद करके चलते हो क्या? दिखाई नहीं देता क्या? बोलते बोलते फल टोकरी में रखने लगी। वो लड़का जिसे सुमति टकराई थी, वो भी फल फूल उठाकर टोकरी में रखने लगा और बोला, मुझे लगा नहीं था कि हम फिर मिलेंगे। सुमति उसे देखकर चौंक गई और उसकी ओर देखी कि यह तो वही लड़का है जिसे सुमति ने स्कूल से आते समय रास्ते में परेशान किया था। सुमति अब बुरी तरह से घबरा गई और उसके माथे पर पसीने की बूंदें झलकने लगी। थोड़ी देर में प्रधान जी की पत्नी आ गई और वे बोली, अनिकेत बेटा, तुम यहाँ हो, हम तुम्हें तुम्हारे पिताजी और माँ से बहुत शिकायत करेंगे कि वो आए नहीं, बस तुम्हें अकेला भेज दिया। और रास्ते में क्या हुआ था तुम्हारे साथ रघु ने बताया, गाँव की कुछ लड़कियों ने परेशान किया था तुम्हें। सुमति वहाँ मुँह नीचे करके खड़ी थी। उन्होंने सुमति से पूछा, क्यों री सुमति, तुझे पता है क्या कौन थी वो लड़कियाँ? सुमति अब घबराए हुए आँखों से अनिकेत को देख रही थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तब अनिकेत ने बात काटते हुए बोला, रहने दो ना चाची जी। सुमति ने उन्हें प्रणाम किया और जो वहाँ से तेज़ी से निकल गई। सुमति वहाँ से जाते हुए बार बार पीछे मुड़कर देख रही थी। उसने वो फलों की टोकरी पांडाल में रखी और वहाँ से चली गई। वहीं उसे पुष्पा और आशा उसकी दोनों सहेलियाँ भी दिख गई। सुमति उनके पास गई और उनसे कहने लगी, आशा, पुष्पा मुसीबत हो गई। पुष्पा बोली, ये तो बहुत बुरा हुआ, अब क्या करेंगे? सुमति बोली, ऐसा करते हैं, जहाँ भी हो वो शहरी बंदर अकेला दिख जाए, उससे माफ़ी मांग लेंगे, फिर वो किसी को नहीं बताएगा। आशा और पुष्पा ने कहा, ठीक है। सुमति हर जगह अनिकेत को खोजने लगी। उसकी नज़र उस समय अनिकेत को ढूंढ रही थी। सुमति की नज़र माँ पर गई। उसने देखा ठकुराइन, जो प्रधान जी की पत्नी थी, माँ से कुछ बातें कर रही थी। वो सुमति की तरफ इशारा करके बात कर रही थी। सुमति ने जब यह सब देखा तो उसे लगा कि अनिकेत ने सब कुछ जो प्रधानी जी की पत्नी है ठकुराइन जी, उनको बता दिया है। अब उसके माथे पर चिंता की लकीरें उभर आई। वो वहां से जाना चाहती थी। वो जैसे ही घर के लिए मुड़ी, तभी माँ ने आवाज लगाई, ओ सुमति, कहाँ जा रही है तू, इधर आ। सुमति उल्टे पांव वहां से निकलने की सोची, तभी माँ ने फिर से आवाज लगाई, सुमति, ओ सुमति। अनसुन सुमति जो अनसुना कर रही थी, तब सामने से बाबूजी आते हुए दिखाई दिए और बोले, क्यों री सुमति, तुझे सुनाई नहीं दे रहा, तेरी माँ तुझे कब से बुला रही है। सुमति ने बोला, बस बाबूजी, मैं जा ही रही थी। सुमति धीरे धीरे डरते हुए माँ के पास पहुंची और माँ से बोली कि हाँ माँ, क्या बात है, और ये ठकुराइन जी क्या बोल रही थी तुम्हें? तो वह कहने लगी, सुमति को लगा कि अब तो डांट और सजा दोनों मिलेगी, पक्का ठकुराइन जी ने माँ को बता दिया। तब वह माँ से बोली, उसकी माँ बोली, क्यों री, क्या किया तूने ऐसा, तूने जो ठकुराइन ऐसे बोल रही थी? सुमति घबरा कर बोली, माँ मैंने कुछ नहीं किया। माँ ने बोला, अच्छा तो फिर ठकुराइन को कैसे पता चला कि तुझे इतनी सुंदर रंगोली बनानी आती है? सुमति को फिर थोड़ा जो आराम मिला, उसने थोड़ी चैन की सांस ली कि उसने बोला, रंगोली, आप रंगोली की बात कर रही हो माँ? माँ ने बोला, तो तूने क्या सोचा? सुमति बोली, कुछ नहीं कुछ नहीं। और माँ ने बोला, जा जल्दी से शाम की पूजा शुरू होने से पहले पंडाल में रंगोली बना दे, रंग वहीं रखे होंगे। सुमति पंडाल की ओर चल दी। उसने बहुत खूबसूरत रंगोली बनाई और द्वार पर भी रंगोली बनाने चली गई। जब वह द्वार पर रंगोली बना रही थी, तभी उसने देखा कोई उसकी बनाई रंगोली पर चले आ रहा है। सुमति गुस्से में बोलते हुए मुंह ऊपर उसने किया नहीं था, ना ही उसकी तरफ देखा था, और कहने लगी, इतनी सारी जगह है फिर भी तुम्हें ये रंगोली ही दिख रही है। जब उसने मुंह ऊपर करके देखा तो अनिकेत खड़ा था। सुमति ने उदासी भरा मुंह बनाकर बड़बड़ाते हुए बोली, हे जानकी मैया, ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है? अनिकेत बोला, सॉरी सॉरी। सुमति को ये सही मौका लगा माफी मांगने का। उसने हाथ जोड़े और बोली, शहरी बाबू, जो रास्ते में हमने शरारत की उसके लिए हमें माफ़ी दे दो।
वो क्या है ना, जिसे हमने सोचा था कि आप हो, पर वो तो आप नहीं हो। जो आप हो उसे मैंने सोचा ही नहीं था कि आप होंगे। अगर हमें पता होता आप कौन है तो हम वो ना जो समझ रहे थे तो वो आप नहीं हो। अनिकेत अब उसकी बात से थोड़ा असमंजस में था। सुमिति जो कहना क्या चाह रही थी और खुद के सिर पर हल्का सा हाथ मार के बोली, अरे मैं क्या बोल रही हूँ। सुमति ने जो अपने आप से ही कहने लगी। अनिकेत ने बोला, मैं कुछ समझा नहीं। सुमति बोली, वो बस हम माफ़ी मांग रहे हैं, वो क्या बोलते हैं अंग्रेजी में सॉरी, आपकी इतनी परेशानी हुई आपको, आपके कपड़े भी गंदे हो गए, उन सब के लिए हमें माफ़ कर दीजिए और ठकुराइन जी से कुछ मत कहना, तो नहीं तो वो बाबूजी और माँ पर नाराज हो जाएंगी। अनिकेत मुस्कुराता हुआ बोला, ठीक है, माफ़ किया। सुमति यह सुनकर खुशी से उछलती हुई, उसे ध्यान ही नहीं रहा कि उसके हाथ में गुलाल से भरी कटोरी है और वो गुलाल हवा में ऐसा उछल गया और गुलाल की बारिश की तरह जो सुमति और अनिकेत के ऊपर गिर गया। यह देखकर सुमति चौंक गई और अनिकेत की तरफ देखने लगी। अनिकेत के कपड़ों पर लाल गुलाल लग गया था। सुमति अब घबराहट में अनिकेत के कपड़े अपने हाथ से साफ करने लगी। वो साफ होने की बजाय सुमति के हाथों का लाल गुलाल भी अनिकेत के कपड़ों पर लग गया। अब वो रुआसी सी हो गई। उसे लगा अभी तो पहले की गलती की माफी मांगी है और फिर एक और गलती हो गई। अनिकेत बस मुस्कुराते हुए सुमति को देखे जा रहा था। लाल गुलाल सुमति के चेहरे पर किसी सिंगार से कम नहीं लग रहा था। सुमति का सादगी भरा चेहरा लाल गुलाल से गुलाब की तरह खिल गया था। सुमति बोली, कपड़े खराब हो गए हैं बाबूजी, हमें माफ कर देना, मैं आपके कपड़े में धूल धुल के दे दूंगी। अनिकेत बोला, सुमति की सुंदरता में खोया हुआ था, ना तो वह कुछ सुन रहा था और ना ही बोल रहा था। सुमति ने फिर बात दोहराई। अब अनिकेत बोला, कोई बात नहीं, आज हम दोनों एक रंग में रंग गए हैं। सुमति बोली, मैं समझी नहीं। वो बोला, कुछ नहीं। सुमति बोली, आप कपड़े बदल लीजिए और ठकुराइन से कुछ मत कहना। अनिकेत मुस्कुराते हुए बोला, ठीक है। प्रधान जी के बेटा प्रताप हुआ आया और अनिकेत को ऐसे रंगा हुआ देखकर बोला, क्या बात है, क्या हुआ, किसके साथ होली खेल ली? सुमति डरी हुई अनिकेत के मुंह को देख रही थी। अनिकेत ने बोला, कुछ नहीं भैया, पैर फिसल गया और रंगोली पर गिर पड़ा। प्रताप हंसने लगा। सुमति वहां से चली गई। सभी मेहमानों का नाश्ता शुरू हो गया था। सुमति और बाकी की लड़कियां सभी मेहमानों के आगे लड्डू और शरबत दे रही थी। जब अनिकेत के सामने सुमति शरबत रखती तो अनिकेत बोलता कि शरबत ही है, ना कि कोई तीखा पानी तो नहीं है ना? सुमति डर से अनिकेत को देखने लगती। अनिकेत मुस्कुरा देता। इसी प्रकार नाश्ते का कार्यक्रम होने के बाद शाम को पूजा शुरू हुई। सभी लोग पंडाल में पहुंचते हैं। सभी सुमति के रंगोली की भी बहुत तारीफ कर रहे थे। थोड़ी ही देर में पंडित जी के मुंह से मंत्र की आवाज शुरू हो गई और बीच बीच में शंख बज रहे थे। गांव के सभी छोटे बड़े बच्चे प्रसाद लेने की लालसा में द्वार पर ही खड़े थे। सुमति भी सर पर दुपट्टा रखे हुए हाथ जोड़ के बैठी हुई थी। अनिकेत की नजर सुमति पर ही थी। सुमति की सादगी अनिकेत को भा गई थी। पूजा समाप्त होने के बाद आरती हुई। फिर पंडित जी ने कोई भजन गाने को बोला। तब गांव वालों ने और ठकुराइन जी ने सुमति से कहा भजन गाने के लिए। सुमति भजन गाने के लिए तैयार हो गई। अनिकेत यह देखकर खुशी से उसके कान खड़े हो गए। सुमति भजन गाने लगी। सुमति जितनी चंचल थी उसके गाने में उससे ज्यादा ठहराव था। उसी सुमति के भजन में लीन सब हो गए। सब उसकी मधुर आवाज सबके कानों में रस घोल रही थी। कान्हा जी का भजन गाते हुए सुमति भी उस भजन में ही खो गई थी। अनिकेत यह देखकर और सुनकर सुमति के प्रति उसका लगाव और बढ़ गया। उसे मनी मन चाहने लगा। उसने अपने मोबाइल से सुमति के बिना जानकारी के बहुत सी फोटो ले ली। भजन समाप्त होने पर प्रधान जी और उनकी पत्नी ने पाँच पाँच सौ रुपये सुमति को खुशी से दिए और दो सूट दिखाते हुए ठकुराइन बोली, सुमति इन दोनों में से जो पसंद हो वो ले लो। सूट एक सफेद रंग का था और दूसरा पीले रंग का। सुमति बोली, ये पीला वाला सफेद रंग मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, ना ही इस रंग का कोई भी कपड़ा मैं पहनती हूँ। सफेद रंग भी कोई रंग होता है। ठकुराइन मुस्कुराते हुए बोली, सुमति बहुत खुश थी आज और उसने बहुत कुछ आज ठकुराइन ने उसे दिया था, उसे बहुत कुछ मिला था। रात हो जाने पर सुमति माँ और बाबूजी और भाभी के दोनों बच्चे लव और कुश के साथ घर आने लगी। आने से पहले माँ से बोली, माँ मैं छोटी ठकुराइन जो नई दुल्हन आई थी उसको तो मैंने देखा ही नहीं। माँ ने बोला, अब रात हो गई है, वो अपने परिवार वालों के साथ होंगी। सुमति घर के लिए सबके पीछे पीछे जो घर चलने के लिए आ रही थी। अनिकेत बंगले में बालकनी से खड़ा सुमति को देख रहा था। सुमति बार बार बंगले पर नजर घुमा के देख रही थी, कहीं उसे नई दुल्हन दिख जाए। तब उसकी नजर अनिकेत पर पड़ी। अनिकेत उसकी ओर देखकर मुस्कुरा रहा था। सुमति कुछ समझ नहीं सकी। तब अनिकेत ने अपनी जेब से पायल निकाल सुमति को दिखाने लगा। सुमति ने उसे देखते ही पहचान लिया, वो पायल उसकी ही है। उसने अपने पैरों की ओर देखा, एक पैर में से पायल नहीं थी। उसे ध्यान भी नहीं था वो पायल कब निकल गई। सुमति अनिकेत के इशारे करते हुए बोली, वो पायल मेरी है, पर वो तो बस मुस्कुरा रहा था।
माँ ने फिर आवाज़ लगाई, सुमति जल्दी कर, अंधेरा हो रहा है। सुमति बोली, आई माँ। फिर वो माँ के साथ घर आ गई और रास्ते में यही सोच रही थी, उसकी पायल उसके पास कैसे गई। सुमति रास्ते में यह सोचती हुई चल रही थी कि वो पायल पैर से कैसे निकलकर अनिकेत के पास पहुंच गई। सुमति अपनी माँ और बाबूजी के साथ घर पहुंची। सब बहुत थक गए थे। घर पहुंचकर सब सोने चले गए, पर सुमति को अभी भी नींद नहीं आ रही थी, जैसा सामान्य तौर पर होता है। रात सोने से पहले अधिकतर इंसान उस दिन में होने वाली सभी घटनाओं को याद करता है। सुमति भी जब आंखें बंद करके लेटी हुई थी तो उसे अनिकेत कभी उस रास्ते में पानी में खड्डे में गिरा दिखाई देता तो कभी गुलाल से लाल रंग में रंगा दिखाई देता। सुमति मुस्कुराते हुए बोली, शहरी बंदर। माँ जो सुमति के पास ही सोती थी, सुमति की आवाज़ सुनकर नींद में बोली, हम छत पे नहीं सोए हैं जो बंदर बंदर आएगा, है? सपना देखा होगा तूने, सो जा। मच्छरदानी अच्छे से चारों ओर से बंद कर लेना, नहीं तो मच्छर फिर रात में सोने नहीं देंगे। सुमति माँ को पकड़कर सोने की कोशिश करने लगी। थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई। इधर प्रधान जी की हवेली में अनिकेत करवटें बदल रहा था। वो बार बार मोबाइल में सुमति की फोटो जो उसने बिना सुमति की जानकारी के ले ली थी, उसे देख रहा था और मन ही मन मुस्कुरा रहा था। उसकी पायल हाथों में लिए बहुत देर तक सुमति के ख्यालों में खोया रहा। जब उसे नींद नहीं आई तो बालकनी में टहलने लगा। रात के पौने एक बजे थे। उसने देखा कुछ काम करने वाले पांडाल का टेंट का सामान एक ट्रैक्टर पर लाद रहे थे और कुछ सफाई कर रहे थे। हवेली के चारों ओर बहुत से बल्ब लगे थे, इसलिए अंधेरे में भी हवेली में बालकनी से सब साफ दिखाई दे रहा था। जब एक सफाई करने वाला पांडाल में रंगोली को साफ करने लगा, तब अनिकेत बिना कुछ सोचे समझे चिल्लाया, अरे नहीं नहीं, इसे साफ मत करो। वो व्यक्ति घबरा कर अनिकेत की तरफ देखने लगा। तब अनिकेत बोला, ये रंगोली मत साफ करो, बाकी सब साफ कर लो। वो व्यक्ति जो रंगोली साफ कर रहा था, उसने हाँ में गर्दन हिलाते हुए कहा, जी साहब जी, और वह दूसरी ओर सफाई करने लगा। उस व्यक्ति से बोला, साहब जी आप शहर से आए हैं? अनिकेत बोला, हाँ काका। तब अनिकेत ने कुछ सोचते हुए बोला, साहब ये गांव को शहरी लोग पसंद नहीं करते क्या? उस व्यक्ति ने बोला, नहीं साहब जी, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? आपको हमारे गांव में कोई बात बुरी लगी है क्या? अनिकेत बोला, नहीं, बस रास्ते में मेरा स्वागत कुछ लड़कियों ने बहुत अच्छे से कर दिया था। वह काम करने वाला बोला, साहब जी मैं समझा नहीं। अनिकेत ने हाथ से सुमति की पायल लेकर बोला, समझ तो मैं भी नहीं पा रहा हूँ, मेरे साथ ये क्या हो रहा है। वो व्यक्ति उसे ना समझी से उसे देखने लगा, क्योंकि उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। तब अनिकेत ने बोला, कुछ नहीं काका। तब वह काम करने वाला काका जो बोला, साहब जी, आपको हमारे गांव का स्वागत कैसा लगा? अनिकेत कुछ सोचता, जिससे उसका जो सब बहुत अच्छा लगा, वह कुछ सोचते हुए बोला, यहाँ के लोग और वातावरण में बहुत अपनापन है। वह काम करने वाला काका मुस्कुराते हुए सब बातें सुन रहा था। अनिकेत अपनी बात जारी रखते हुए बोला, पांडाल की पूजा और उस लड़की का भजन सब बहुत ही अच्छा था। ना जाने कौन थी वो लड़की, वो काका इतना मीठा भजन गा रही थी। तब वह काका बोले, हाँ पांडाल में पूजा। और यह सुनकर जो अनिकेत ने अपने कान खड़े कर लिए, वह सुमति के बारे में सुनने के लिए बेकरार था। तब काका ने अपनी बात आगे बढ़ाई और बोले, हाँ हाँ वो पांडाल पूजा। अनिकेत बड़ी बेसब्री से सुमति के बारे में सुनना चाहता था। काका बोले, बहुत अच्छे हैं वो पंडित जी जो पूजा कर रहे थे। अनिकेत ने गुस्से और लाचारी वाला मुंह बनाया और बोला, काका हाँ पंडित जी तो बहुत अच्छे थे, पर भजन भी तो हुआ था ना, कितना मीठा था। तब काका बोले, अरे हाँ हाँ हाँ, वो तो हमारे गांव के किशन दास की बेटी सुमति है। सुमति का नाम सुन अनिकेत के चेहरे पर एक चमक आ गई। अनिकेत बोला, अच्छा सुमति नाम है उसका। काका बोले, हाँ बहुत ही चंचल और शरारती है, पूरा गांव वाले उसे बहुत प्यार देते हैं, हमेशा कुछ ना कुछ शरारत करती रहती है। इन सब के साथ बहुत गुणवान भी है, सिलाई कढ़ाई और खाना भी बहुत अच्छा बनाती है। हमारे मंदिर के पुजारी जी उसे हर कृष्ण जन्माष्टमी पर भजन और आरती गाने के लिए मंदिर में बुलाते हैं। बहुत ही प्यारी बिटिया है, पढ़ने में भी हमेशा अपनी कक्षा में पहले नंबर पर आती है। अनिकेत बहुत ही ध्यान से सब सुन रहा था। तभी काका ने कुछ ऐसा बोला कि अनिकेत की सारी खुशी उदासी में बदल गई। काका ने बोला, शादी के लिए कोई लड़का देखा है शायद उन्होंने, शहर में अस्पताल में कंपाउंडर है, पर अभी तो वो छोटी है काका। अनिकेत बोला, इतनी जल्दी शादी? तो काका बोले, साहब हमारे यहाँ लड़कियों की इतनी उम्र पर रिश्ता हो जाता और रिश्ता अच्छा होते ही उनकी शादी कर देते हैं, इससे भी कम उम्र पर शादी कर देते हैं। अनिकेत के चेहरे पर उदासी छा गई। वो अपने कमरे में आ गया और उदासी से लेट गया। मन ही मन सोच रहा था, अब तक सब लड़कियों में से एक ही तो लड़की उसे दिखी थी जिसे देखकर उसे लग रहा था कि यही वो ड्रीम गर्ल है, पर उसकी भी शादी होने वाली है।
और मैं कर भी क्या सकता हूँ? अभी तो एक साल है मेरे एलएलबी को पूरा होने में और अभी करियर में कुछ भी नहीं है। मैं शादी के लिए अभी सोच भी नहीं सकता और ना ही उसे रोक कर रख सकता हूँ शादी के लिए। पर मैं सुमति को कभी भूल नहीं सकता। वो परेशान होकर तकिए में अपने सर के ऊपर रखकर आंखें बंद करके लेट गया। उस रात बहुत देर तक अनिकेत को नींद नहीं आई। सुबह भी देर से अनिकेत की आंख खुली। प्रताप कमरे में आया और अनिकेत को जगाते हुए बोला, अरे भाई, सूरज सर पर चढ़ गया है और तुम अभी तक सो रहे हो। मेरे दोस्त और तुम्हारे बड़े भैया का फोन आया है। साहब ज़्यादा माफ़ी मांग रहे थे कि वो नहीं आ सके, इसलिए छोटे भाई को भेजा है। सुना है आज शाम को ही निकल रहे हैं। अरे कुछ दिन तो रुको हमारे यहाँ, हमारा गांव और बाग सब देखो। शीतला माता का मेला भी यहाँ पर लगता है, कल लगेगा, उसे देख कर जाना, प्रताप कहने लगा। तो अनिकेत बोला, नहीं भैया, कल ही शाम को निकलना है, पढ़ाई का बहुत लॉस हो रहा है। प्रताप बोला, ठीक है, तुम तैयार हो जाओ, नाश्ता करने के बाद आम के बगीचे घूमने चलेंगे। अनिकेत नहाकर नाश्ता करने के बाद प्रताप के साथ आम के बगीचे की तरफ चल पड़ा। अनिकेत और प्रताप घूमते हुए बातें कर रहे थे। अनिकेत बोला, शहर में ऐसी ओरिजिनल हरियाली देखने को नहीं मिलती, बहुत शांति और ताजगी है यहाँ। चारों ओर पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ और शीतल हवा चल रही है। अनिकेत ने प्रताप के साथ बहुत सी फोटो ली और वहां से वो लोग खेतों की तरफ चल दिए। खेतों में बहुत से मजदूर काम कर रहे थे, उनमें ही सुमति के बाबूजी भी थे। सुमति भी वहां आती है और आई अपने बाबूजी के लिए खाना लेके। प्रताप को देखकर वो प्रणाम छोटे ठाकुर साहब बोलकर दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करने लगी और अनिकेत की तरफ भी उसने ऐसे ही प्रणाम बोला। अनिकेत सुमति को देखकर मनी मन सोच रहा था, मेरी ड्रीम गर्ल बन के ही रह जाएगी। प्रताप बोला, अरे सुमति, तू आज स्कूल नहीं गई? तब सुमति बोली, छोटे ठाकुर, आज बहुत देर से आंख खुली, इसलिए देर हो गई। प्रताप ने बोला, सुना है सुमति कि तुम्हारी शादी करने वाले हैं? सुमति के बाबूजी बोले, जी छोटे ठाकुर साहब सोच रहे हैं कि इसी साल करने को। तब प्रताप बोला, ठीक है, अगर किसी चीज़ की या पैसों की ज़रूरत हो तो बिना किसी संकोच के बता देना। तब बाबूजी बोले, आप ही तो हमारे अन्नदाता हैं साहब, आपसे ही उम्मीद कर सकते हैं। सुमति मुंह नीचे करके सब सुन रही थी। तभी छोटे ठाकुर साहब का फोन बजने लगा। वो अनिकेत को बोल बोलने भी आया, अनिकेत भी वहीं खड़ा था। सुमति के बाबूजी ने सुमति से खाने का थैला लिया और खेत में काम करने लगा। सुमति भी घर जाने के लिए चल दी। तब अनिकेत ने हल्की सी आवाज़ लगाई, सुमति। तब सुमति मुड़कर देखते हुए बोली, जी शहरू शहरी बाबूजी।
अनिकेत बोला, कौन सी क्लास में पढ़ती हो तुम? तो वो बोली, वो मैं अभी दसवीं क्लास में हूँ। और वे बोले, अनिकेत ने पूछा, तो पढ़ाई आगे नहीं करनी जो इतनी जल्दी शादी कर रही हो? तो वो बोली, क्या करें बाबूजी, शादी के बाद गौना दो साल बाद होगा, तब तक हम बारहवीं तक पढ़ सकते हैं। अनिकेत बोला, फिर आगे की पढ़ाई? सुमति मुस्कुराते हुए बोली, आगे का तो पता नहीं बाबूजी, गांव में इससे बड़ी कक्षा या कॉलेज नहीं है और शहर की लड़कियों, शहर में लड़कियों को जाने नहीं दिया जाता। अनिकेत बोला, तुम्हें पढ़ना बहुत पसंद है ना? सुमति चहकते हुए बोली, हाँ बाबूजी, बहुत पसंद है, अगर हमें मौका मिला तो हम आगे जरूर पढ़ेंगे और अपने माँ बाबूजी को हवाई जहाज में बिठाएंगे और फिर न लव और कुश को, जो हमारे भाभी के दोनों बच्चे हैं, जब हम हवाई जहाज में बैठे आसमान में उड़ रहे होंगे तो वो नीचे से हाथ हिलाएंगे और वो सीढ़ियाँ होती हैं ना जो अपने आप ऊपर नीचे होती रहती हैं, उन पर भी चढ़ाएंगे। अनिकेत सुमति की मासूमियत भरी बातें सुन रहा था और मन ही मन दुआ कर रहा था कि सुमति हमेशा खुश रहे, उसके सारे सपने पूरे हों। इतनी मासूम और दिल की साफ लड़की इतनी जल्दी शादी और जिम्मेदारियां से कहीं उसकी मासूमियत ना खो जाए। यह फूल हमेशा खिलता रहे, कभी ना मुरझाए। सुमति के बाबूजी बोले, क्यों साहब के सर में अपनी बातों से दर्द कर रही है, घर जा बिटिया। सुमति के बाबूजी की बात सुनकर अनिकेत बोला, नहीं काका, सुमति की बातों से भला किसी के सिर में दर्द कैसे हो सकता है? यह तो सबका दर्द और गम जो वह भी भुला देगी अपनी बातों से। अनिकेत सुमति की आंखों में देखता हुआ बोला, इतनी मासूम और मीठी बातें सुनने को मिलती कहाँ हैं? और मन ही मन बोल रहा था, काश ये पल यहीं रुक जाए, सुमति हमेशा मेरी आंखों के सामने ही रहे, मैं उसे देखता ही रहूं। तब सुमति बोली, शहरी बाबूजी, वो आपके पास हमारी पायल थी, मैंने कल से एक ही पैर में पायल पहनी है, हमारी पायल वापस कर दीजिए। अनिकेत बोला, अभी तो वो हवेली में है, जब हवेली जाएंगे तब दे देंगे। सुमति बोली, शहरी बाबू पर दे जरूर दीजिएगा, नहीं तो हम दोनों की मुलाकात बार बार होती रहेगी। अनिकेत आश्चर्य से सुमति को देखता रहा। सुमति हंसते हुए बोली, जब किसी का सामान हमारे पास रह जाता है तो उस इंसान से बार बार मुलाकात होती रहती है। अनिकेत हंसता हुआ बोला, ये किसने बोला तुमसे? सुमति बोली, हमारी सहेली है ना महुआ, उसने बोला था। सुमति ने प्रणाम करते हुए बोला कि अच्छा अनिकेत शहरी बाबूजी, अब मैं चलती हूँ, वो पायल याद रखिएगा।
अनिकेत ने हाँ में सिर हिला दिया। प्रताप भी अनिकेत के पास आके बोला, अनिकेत भाई जल्दी वकालत पढ़कर वकील बन जाओ, हमें तो आए दिन कोई ना कोई कानूनी दाव पेच मिल जाते हैं और हमें समझ नहीं आता कि क्या करें। अनिकेत बोला, हाँ भैया, मैं भी जल्दी ही वकील बनना चाहता हूँ। अनिकेत और प्रताप घर वापस आ गए। ठकुराइन खाना खाने को बोलने लगी। अनिकेत के आगे बहुत से पकवान थे। अनिकेत ने थोड़ा ही खाया। प्रताप ने पूछा भी खाना पसंद नहीं आया? तो वो बोला, नहीं, सब कुछ बहुत अच्छा है, मैंने बहुत खा लिया, अब भूख भी नहीं है। ठकुराइन बोली, ये आजकल के बच्चे चिड़िया के जैसे खाते हैं। शाम को अनिकेत के निकलने के समय ठकुराइन ने बहुत सी मिठाई, फल और उसे उपहार में दिए। अनिकेत ने जो वे सब कार में रखवा दिए। अनिकेत ने बहुत मना करता रहा, पर वो उसकी कुछ नहीं सुनती और ठकुराइन ने उसके काफ़ी सारा सामान गाड़ी में रखवाया। अनिकेत ने उनके पैर छुए। कार से शहर के लिए अनिकेत निकल पड़ा। वहां से निकलते समय उसे बार बार सुमति का ध्यान आ रहा था। सुमति का मासूम सा चेहरा बार बार उसकी आंखों के सामने आ रहा था। रास्ते में कोई भी लड़की दिखती तो वो सहेलियों के पास उसकी पायल देने जाने लगा। फिर सुमति की बात ध्यान आई, अगर किसी का सामान हमारे पास रह जाता है तो उससे दोबारा जरूर मिलना होता है। कहने को तो यह एक अंधविश्वास था, ऐसा हो ये जरूरी नहीं, पर न जाने कि अनिकेत को इस पर विश्वास करने का मन कर रहा था। वो ऐसा कोई भी गुंजाइश हो जिसमें उसे सुमति से मिलवा सके, छोड़ना नहीं चाहता था। सुमति अपनी भाभी के साथ घर के काम कराने में लगी थी। तब भाभी जी की नज़र सुमति के पैर पर गई। सुमति ने एक पैर में पायल पहनी हुई थी, एक में नहीं। भाभी मुस्कुराते हुए बोली, क्यों री सुमति, ये कौन सा नया फैशन है, एक पैर में पायल एक में नहीं। सुमति को याद आया कि उसकी पायल अनिकेत के पास है। हवेली पहुंचती जहां सुमति को पता चला अनिकेत शहर के लिए निकले हुए उसे तो बहुत समय हो गया। सुमति घर आई, पर उसे समझ नहीं आ रहा था अनिकेत के जाने से उसका मन दुखी क्यों है। मन ही मन वो उदास थी और अपनी पहनी हुई पायल भी निकालकर उसने संदूक में रख दी। अगले दिन अपने स्कूल के लिए तैयार होने लगी। थोड़ी देर में पड़ोस की ममता बुआ हाथ में एक गठड़ी लिए आ गई। सुमति उन्हें देखकर बोली, क्या बात है बुआ, आज कैसे कपड़े वपड़े लेके हमारे यहाँ आई हो? ममता बोली, तेरे रमन चाचा, यानी जो ममता का बड़ा भाई था, उनके यहाँ मधु रमन की जो बेटी थी उसकी शादी की रस्म शुरू हो गई थी, इसलिए भाभी ने बोला है विधवा को शुभ कार्य से दूर रहना चाहिए, इसलिए वहाँ ऐसे मौके और रस्मों पे रहती तो कुछ अशुभ माना जाता है, इसलिए मैं यहाँ रहने आई हूँ कुछ दिन के लिए। सुमति आश्चर्य भरी नज़र से ममता को देख रही थी। वो बोली, बुआ आप उनके परिवार का हिस्सा हो, आप अशुभ कैसे हो गई?
मधु भी चाहती होगी उसकी बुआ उसके साथ रहे। यह तो बिल्कुल गलत है। आपको किस बात की सजा दे रहे हैं वो लोग? आप इंसान हो, कोई कूड़ा करकट नहीं जो आपको ऐसे दूर कर रहे हैं। बुआ मुस्कुराते हुए बोली, तू नहीं समझेगी सुमति। माँ ने तेज आवाज में बोला, ये नियम बड़ों ने बनाया है, दो अक्षर क्या पढ़ लिए, तू परंपरा को ही गलत बोलने लगी। सुमति कुछ बोलने को हुई तभी ममता बुआ कुछ नहीं बोलने का इशारा किया और बोली, रहने दो भाभी, सुमति अभी बच्ची है, बच्ची ही तो है। जा सुमति, तुझे स्कूल के लिए देर हो रही होगी। सुमति गुस्से में पैर पटकते हुए वहां से स्कूल के लिए चली गई। सुमति घर आई तो बाबूजी बोले, कल वो लड़का और उसके परिवार के कुछ लोग आ रहे हैं सुमति को देखने, सब तैयारी कर लेना। माँ बोली, सुमति तू भी अपने हाथ के बुने थालपोस और बाकी का सामान निकाल कर कमरा सजा देना। कल जरा जल्दी से उठ जाना और नहा के अपनी भाभी से अच्छे से तैयार हो जाना। कल स्कूल नहीं जाना है तुम्हें, अगर कोई नया बहाना नहीं बनाना है, समझ गई ना? सुमति को यह सब कुछ बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। वह मनी मन बहुत दुखी थी। उधर शहर पहुंचकर अनिकेत भी बहुत दुखी था। उसको भी रात में नींद नहीं आ रही थी। रात में वह पेंटिंग बोर्ड पर रंगों से खेलते हुए मनी मन सुमति की तस्वीर लिए हुए जो उसने अपने मन में बसाई हुई थी, सुमति की बहुत प्यारी पेंटिंग बना देता। उसे देखकर महसूस होता कि सुमति उसके पास ही खड़ी है। अगले दिन सुबह ही पाँच बजे सुमति की माँ ने सुमति को आवाज़ लगाने लगी, सुमति भोर हो गई है, जल्दी से उठकर भाभी के साथ काम करा ले, सारा सामान अच्छे से लगा देना और हाँ अच्छे से ध्यान रखना, ममता बुआ से दूर रहना आज, और पड़ोस की चाची से उसके नाश्ते के लिए डिजाइन वाले बर्तन ले आना, बाद में धोकर वापस दे देंगे। सुमति आंखें बंद करे सारी बातें अनसुना करे जा रही थी। तब दोबारा माँ ने बोला, देख सुमति, अब मुझे दोबारा ना बोलना पड़े, ये ध्यान रखना। सुमति मुंह बनाते हुए उठी और बड़बड़ाती हुई बोली, कहीं का राजकुमार है क्या वो जो इतनी तैयारी करनी पड़ रही है? माँ भी ना बिल्कुल पगला गई है। वो घर की साफ सफाई करके सारा सामान लगा देने लगी। फिर नहाकर भाभी जी के साथ खाना बनाने लगी। सुमति के बनाए हाथ के खाने की स्वाद की तारीफ हर कोई करता था। सब कुछ बना के सुमति तैयार होने के लिए चली गई। सुमति के लिए माँ ने बहुत सुंदर गुलाबी रंग की साड़ी निकाल कर रखी थी। सुमति की भाभी ने सुमति को बहुत अच्छे से तैयार किया। सुमति के खुले लंबे बाल आंखों में काजल, माथे पर छोटी सी बिंदी, यह सब सुमति की सुंदरता को और बढ़ा रहे थे। माँ ने जब सुमति को ऐसे देखा तो काला टीका लगाते हुए बोली, किसी की नज़र न लग जाए हमारी सुमति को। सुमति को समझाते हुए माँ सुमति से बोल रही थी, सुमति देख, ज़्यादा बोलना नहीं, उनके सामने जितना पूछा जाए बस उसका ही जवाब देना। चल के दिखाने को बोले तो आराम से चलना, उछलती कूदते मत चलना, और खाने या जो भी उनके सामने खाने के लिए रखा बोल देना कि तूने ही सब बनाया है। सुमति मुंह नीचे करके सब सुन रही थी। तब माँ ने बोला, तू सुन भी रही है मैं क्या बोल रही हूँ? तब सुमति मुंह ऊपर करके बोली, मुझे भूख लगी है माँ, सुबह से बस काम काम करवाई जा रही हो, अब जो सजा कर बिठा दिया, खाना खाना है मुझे। सुमति की माँ बोली, हे जानकी मैया, इसे मैं इतनी देर से समझा रही हूँ, यह क्या समझा रही हूँ, इसके दिमाग में तो खाने पर है इसका दिमाग, इसको तो बिल्कुल नहीं है कि मैं इसको क्या समझा रही हूँ। और वह भाभी से कहने लगी, भाभी मुझे कुछ खाना खाने को दे दो। बाकी वह बाकी की तैयारी देखने में उसकी माँ चली गई और कहने लगी, पहले इसे खाना खिला दे बहू, बाद में कुछ होगा। थोड़ी देर में लड़के वाले आ गए। उन सब का स्वागत करके बाबूजी ने बैठक में उनको बिठा दिया। लड़के की माँ, पिताजी और उसकी छोटी बहन और एक दोस्त आया था साथ में। उन सब की आवो भगत में सब लग गए। गांव की लड़कियां और सुमति की सहेलियां दरवाजे पर खड़ी होकर सब देख रही थी। तब सुमति को बुलाने के लिए लड़के की माँ बोलती है, आशा और भाभी सुमति को लेकर जाने लगी। सुमति को सामने एक कुर्सी पर बैठा दिया। अब सबकी नज़र सुमति को देखने में लगी थी। माँ, लड़के की माँ ने पूछा, खाना बना लेती हो? तो वो हाँ में गर्दन हिला देती। आज के ये जो सब नाश्ते की चीज़ें हैं, यह सब तुमने बनाई हैं क्या? लड़के की माँ बोल रही थी। सुमति ने एक नज़र नाश्ते की ओर घुमाई और बोली, हाँ जी, यह सब मैंने बनाया है। समोसे, पकौड़ी, हलवा, ये मिठाई, ये नमकीन और बिस्कुट। जो वहाँ खड़ी सुमति की माँ सुमति को आंखें दिखाते हुए बोली, नहीं बहन जी, नमकीन बिस्कुट तो दुकान के हैं। सुमति के ऐसे जवाब से लड़के की माँ सुमति को घूरने लगी। वह उसे घूर कर देख रही थी। लड़का जिसका नाम अनिल था। अनिल की माँ आगे बात बढ़ाते हुए सुमति से बोली, बुनाई आती है? हमारे यहाँ सबको हाथ के बुने हुए जर्सी स्वेटर पसंद है। सुमति बोली, हाँ मौसी, तो हमारे यहाँ भी सब हाथ के बने हुए पहनते हैं, पैर के बुने किसी ने नहीं पहने। अनिल की माँ और अनिल एक दूसरे का मुंह देखने लगे। वो फिर बोली, चूल्हे पर खाना बना लेती हो? सुमति फिर जवाब देती और कहने लगी, हाँ जी, आग भी बहुत अच्छे से लगाती हूँ।
अनिल की माँ के मुंह से आश्चर्य भरा शब्द निकला, क्या आग लगाती हो? सुमति बोली, हाँ चूल्हे में। वो बोली, लड़की तो बड़ी तेज है। सुमति की माँ बोली, अनिल बेटा तुम्हें कुछ पूछना है तो पूछ लो। अनिल मुस्कुराते हुए आगे बढ़कर बोला, पिताजी के जाने के बाद मेरे लिए मेरी माँ सबसे महत्वपूर्ण है। मैं चाहता हूँ मेरी होने वाली पत्नी मेरी माँ की खूब सेवा करे, उन्हें सब काम मेरी पत्नी को आना चाहिए, मेरी माँ को कुछ काम ना करने दे, जैसे वो बोले वैसे ही करे। तो सुमति, तुम्हें हाथ पैर दबाना तो आता है ना? हर रोज काम के बाद मेरी माँ के पैर दबाने होंगे। सुमति यह सुनकर अंदर ही अंदर गुस्से में कुढ़ रही थी। उसका मन हुआ कि वह वहां से चली जाए और बहुत तेज चिल्ला के बोल दे, नहीं करनी मुझे शादी। अनिल ने दोबारा पूछा, कर लोगी ना सब? सुमति की माँ सुमति को घूरते हुए उत्तर देने के लिए इशारा करने लगी। तब सुमति ने बोला, जी हम सब कर लेंगे, पैर दबा देंगे, हाथ दबा देंगे, गला दबा देंगे। इतना सुनकर अनिल की माँ अपने गले को छूती हुई बोली, हाय राम, मेरा गला दबाएगी? सुमति बोली, अरे नहीं नहीं, सर दबाने को बोला। सर? सुमति की माँ ने अनिल और उसकी माँ से बोला, आप लोग भोजन कर लीजिए, भोजन ठंडा हो रहा है। इतना बोल के वो आशा और सुमति की भाभी को इशारा करके बोली, अंदर ले जाओ इसे। सुमति झट से उठी और मानो उसे कैद से आज़ादी मिल गई। जैसे ही वो घर में गई, माँ आके उसके कान को मरोड़ के पूछने लगी, क्यों री, क्या अनाप शनाप बके जा रही थी? सुमति दर्द से चिल्लाते हुए बोली, ओ माँ, मेरा कान छोड़ो माँ, क्या कर रही हो, दुख रहा है, कान छोड़ो माँ। माँ अपनी डांट जारी रखते हुए बोली, देख सुमति, अगर इस रिश्ते में कोई बाधा आई ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, बोल देती हूँ। सुमति मुंह बनाते हुए आशा से बोली, क्यों आशा, मैंने कुछ गलत बोला क्या? उनके सब सवाल ही अनाप शनाप होंगे तो जवाब भी तो ऐसा ही देगी ना, बता तो जरा आशा। आशा मुस्कुराते हुए बोली, कुछ भी बोल, लड़का देखने में अच्छा है, बिल्कुल महुआ चैनल पर जो पवन कुमार सुम आता है उसके जैसा। सुमति बोली, हाँ तो तेरी करा देती हूँ ना, चल। दोनों सहेलियों में इसी तरह मजाक चल रहा था। तभी सुमति की भाभी ने आवाज लगाई, सुमति चल, तुझे अनिल की माँ बुला रही है। सुमति ने बोला, अब क्या रह गया पूछने को। आशा सुमति को लेके अनिल की माँ के पास गई। उन्होंने सुमति के सर पर हाथ फेरा और पाँच सौ एक रुपये देते हुए बोली, अब कमर कस लो, मैं तुम्हारी सास बनने वाली हूँ। सुमति आश्चर्य और उदासी से उन्हें देखने लगी। तब वो तुनक कर बोली, घर वालों और बड़ों का सम्मान करना नहीं सिखाया। सुमति को कुछ समझ नहीं आया। तब भाभी ने इशारा कर दिया कि इनके पैर छू लो।
और पैर छूने के लिए जैसे ही भाभी ने इशारा किया, सुमति पैर छुई तो वो बोली, संस्कार की कमी है, बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। तब उसकी भाभी बोली, अभी छोटी है, मैं सब सिखा दूंगी। सुमति दुखी मन से अपने कमरे में चली गई। सुमति के बाबूजी और माँ, भाभी जी सब लोगों ने मेहमान नवाजी की और विदाई बहुत अच्छे से पूरी की। सबके जाने के बाद सुमति की माँ सुमति के पास आई और उसे गले लगाते हुए आंखों में आंसू लिए बोली, बिटिया अब तू पराई हो जाएगी। बिटिया कितनी जल्दी बड़ी हो जाती हैं। सुमति उदासी से बोली, माँ तुम भी तो यही चाहती थी। तो उसकी माँ बोली, नहीं बिटिया, कौन माँ अपने बच्चों को अलग होना चाहती है? ये तो समाज की रीति है, इसे तो जो निभाना ही पड़ता है। सुमति उस रात ठीक से सो भी नहीं सकी। उसका मन शादी करने का बिल्कुल नहीं था। वह पूरी रात इसे टालने के लिए उपाय सोचने लगी, पर कुछ भी हल नहीं निकला। अगले दिन सुमति स्कूल के लिए तैयार होने लगी। तभी उसकी भाभी ने बोला, अब कम कर स्कूल जाना, घर का काम कब सीखेगी? सुमति बिना कुछ बोले तैयार हो रही थी। भाभी उसे सुनाए जा रही थी, न जाने कहाँ की कलेक्टर नहीं बनेगी। तभी सुमति के बाबूजी की खांसने की आवाज़ आई। तब भाभी जो अपना घूंघट आगे करती हुई रसोई में चली गई। बाबूजी सुमति के हाथ में मोबाइल देते हुए बोले, जरा अपने भैया को फोन लगा दे, शादी की तैयारी के लिए पूछ लूं कैसे करनी है, ले दे के ये घर बचा है, नहीं तो इसी को गिरवी रख के मुनीम से उधार रुपए लेने पड़ेंगे। सुमति का मन यह सब सुनकर बहुत दुखी हो रहा था। सुमति अपने भैया को फोन लगाकर बाबूजी को पकड़ा के स्कूल के लिए चली गई। उस दिन सुमति का कहीं मन नहीं लग रहा था। उसे बस बाबूजी की बातें याद आ रही थी। बाबूजी की मजबूरी देखकर उसका मन विचलित हो रहा था। उस दिन से सुमति बहुत उदास रहने लगी। ना तो बगीचे में आम तोड़ने जाती और ना ही पानी पूरी में स्वाद आता था। उसे बाबूजी और माँ ने पंडित जी को बुलाकर शादी का मुहूर्त तय करवाया और उसके रोके का समय पूछा। पंडित जी ने अपनी पोथी पत्रा उलट पुलट कर चार महीने बाद का शादी का और दस दिन बाद रोके का समय निश्चित किया। जैसे जैसे शादी का समय पास आ रहा था, सुमति की उदासी और चिंता बढ़ती जा रही थी। घर में अब हर रोज शादी की तैयारी की बात चलती रहती। क्या देना है, क्या लेना है। माँ बाबूजी में अक्सर इन बातों में बहस भी छिड़ जाती। बाबूजी ने सुमति से बोला, अपने भैया को फोन लगा के बोल दो कि रोका करने के लिए आ जाए और शहर से यह सब सामान भी लेते आए। सुमति की तरफ बाबूजी ने एक लिस्ट देते हुए बोला। सुमति ने भैया को फोन पर सारी बात बता दी। अगले दिन मुकेश भैया भी आ गए। लवकुश देखते ही उन्हें खुशी से उछल पड़े। मुकेश भैया ने दोनों बच्चों को गले से लगा लिया। मुकेश ने माँ बाबूजी के पैर छुए। सुमति उनके लिए पानी और मीठा ले आई।
बाबूजी के साथ मिलकर मुकेश ने रोके की तैयारी कर ली। देखते ही देखते वो दिन भी आ गया। सब लोग अनिल के घर जाने के लिए तैयार थे। लवकुश को भाभी ने बहुत अच्छे से तैयार कर दिया था। पंडित जी से तिलक करा के सब लोग उनके घर के लिए चल दिए। घर आते समय अंधेरा हो गया था। जैसे ही वो लोग घर पहुँचे, माँ और भाभी सब कुछ जानने के लिए उत्साहित थी। बाबूजी ने बताया सब अच्छा था। उन्होंने कुछ और सामान बताया है, बोला है शादी में दे देना। भैया ने बोला मैं शहर जाके पैसों का इंतजाम करता हूँ, पर बाबूजी ज़्यादा तो नहीं हो सकेगा। बाबूजी ने बोला कोई बात नहीं बेटा, प्रधान जी से बात करके देखते हैं, कुछ मदद कर देंगे तो। मुकेश अगले दिन शहर के लिए निकल गया। बाबूजी भी पैसों के इंतजाम में लग गए। भाभी जी ने भी सास का बक्सा और सुमति को देने के सामान तैयार करने लगी। बहुत कोशिश करने पर भी पैसों का इंतजाम नहीं होने के कारण बाबूजी ने घर को गिरवी रख रुपयों का इंतजाम करने की सोची। सुमति को जब इस बात का पता लगा, उसने बाबूजी को बहुत समझाने की कोशिश की, पर सुमति के सारे प्रयास असफल रहे। शादी का दिन पास आ गया। घर के आंगन में मंडप तैयार हुआ। सुमति को पीली साड़ी में तैयार किया गया। हल्दी की रस्म पूरी होने के बाद एक एक कर सारी रस्में पूरी होने लगी और शादी का दिन भी आ गया। सुमति हर समय मेहमानों से घिरी रहती। रस्में होने के बाद सुमति थोड़ी शांति के लिए छत पर चली गई। पड़ोस की छत पर उसे ममता बुआ दिखाई दी। वो उनसे बोली, अरे ओ ममता बुआ, तुम क्यों नहीं आई आज हल्दी की रस्म में? तो बुआ होके भी नहीं आई। वो बोली, बिटिया हम लोगों की परछाई अशुभ होती है सुमति, मैं नहीं आ सकती। सुमति बोली, देख लो बुआ, हमारे आगे सब बहाना नहीं चलेगा, आना तो पड़ेगा। अगर नहीं आई ना तो यह सुमति भी कसम खाती है, कभी तुम्हारी चौखट पर पैर नहीं रखूंगी, इसलिए शादी में आ जाना जरूर। शादी के दिन चारों ओर चहल पहल हो रही थी। घर में मेहमानों का आना लगा हुआ था। कभी हलवाई पूछता तेल का कनस्तर कहाँ है, कभी सजावट वाला फूल को पूछता। घर की लाइट कभी आती कभी जाती, बाहर से जनरेटर की आवाज आती। घर में मेहमान आते और कन्यादान के लिए सुमति के लिए साड़ी और रुपए देते। बुआ का लड़का सभी का नाम और उनके रुपए एक कॉपी में लिख रहा था। बांस से बना मंडप में सुमति और उसके साथ कुछ और लड़कियों को बिठाया। वहीं बुआजी ने चूल्हे पर दाल भात बनाया और उसे सुमति और बाकी की लड़कियों को परोसा गया। सुमति नाक सिकोड़ते हुए बोली, ये क्या है मरीजों वाला खाना? बुआ बोली, ये रस्म है, यह पूजा के हैं, खा लो, और भी तो लड़कियां खा रही हैं। पुष्पा भी उनमें ही बैठी हुई थी। वो बोली, हाँ बुआ, अब खा लेते हैं, शाम को शादी में अच्छे अच्छे पकवान मिलेंगे। सुमति के चेहरे पर खुशी आ गई। बोली, हाँ पुष्पा, शाम को तो पानी पूरी भी मिलेगी। सुमति की बुआ बोली, नहीं सुमति, तुम्हें नहीं मिलेगी, तुम्हें बस यही खाना है और इसके बाद जब तक सिंदूर नहीं लग जाता तब तक कुछ नहीं खाना है। सुमति चिढ़ते हुए बोली, ये क्या बात है, हम क्यों रहे भूखे? ये मरीजों वाला खाना खा के क्या लड़का भी होगा भूखा? नहीं ना, तो हम क्यों रहे भूखे? बुआ बोली, ज्यादा मुंह ना चलाओ, नहीं तो सास से रोज ताने मिलेंगे, चुपचाप खा लो, नहीं तो रहने दो। बुआ आगे की थाली खींचते हुए बोली। सुमति बुआ को रोकते हुए बोली, नहीं बुआ रहने दो, हम खा लेंगे, आगे तो भूखे रहना है। बिना मन के सुमति ने वो खाना खा लिया। सुमति छत पर जाने लगी अपनी सहेलियों के साथ। बुआ ने बोला, अब कहाँ जा रही हो? तो सुमति बोली, बुआ धूप में थोड़ी जा रही हूँ, थोड़ी सर्दी लग रही है। बुआ बोली, ठीक है, छुरा पास में रख लेना। सुमति ने हाँ में गर्दन हिला दी। छत पर जाकर सुमति बोली, देख आशा पुष्पा, भूख तो मेरे से बर्दाश्त होती नहीं और इतना फीका खाना खाकर मुंह भी खराब हो गया है। तू जा और जल्दी से नजर बचाकर पानी पूरी ले आ। आशा बोली, लाने को तो मैं ला दूंगी सुमति, पर तेरी बुआ की डांट बहुत तेज होती है। सुमति बोली, तू लेके आ जा और तीखा बनवाना, जैसे ही लाए सबसे नजर छुपा के वो अलग कमरा है ना जिसमें हम हमें उन दिनों में रहना पड़ता है, वहाँ ले आना जल्दी के लिए, जो शादी के लिए सभी कमरों की अच्छे से सफाई हुई है और हम वहाँ जा सकते हैं, समझी? अब जा और याद रखना तीखा होना चाहिए। पुष्पा और आशा दोनों सुमति से कहने से चली गईं। सुमति बेचैनी से इंतजार करने लगी। पानी पूरी याद करके उसके मुंह में पानी आने लगा। थोड़ी देर में आशा पुष्पा दोनों आ गईं। सुमति उनके हाथ की ओर देखती हुई बोली, पुष्पा के हाथ में थैला और आशा के हाथ में लोटा होता है। वो कमरे की ओर इशारा करती है। सब नजर बचा के कमरे में चली गईं। सुमति अंदर आकर झट से कमरा बंद कर देती है और दोनों सहेलियां को थोड़ा सा देकर खुद सारा लेकर एक एक करके मुंह में पूरी रखती जाती और तीखा होने से उसके आंखों से पानी आने लगा। फिर भी वो खाती जा रही थी। सब खत्म हुआ तभी भी मिर्ची के कारण सुमति की आंखों से पानी आ रहा था। इतने में दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई। सुमति ने जल्दी से सब साफ करके लोटा छुपा दिया और किवाड़ खोला तो सामने माँ खड़ी थी। सुमति को देखकर माँ का चेहरा उदास हो गया, आंखों में पानी आ गया और वह झट से सुमति को गले लगाकर रोने लगी। सुमति को कुछ समझ नहीं आ रहा था। तभी भाभी और बुआ भी आ गई। बुआ बोली, सुमति की माँ, अभी कौन सा विदाई हो रही हो जो इतना रो रही हो?
माँ से सकते हुए बोली, देखो ना जीजी, ये यहाँ सबसे छुप के अकेले रोए जा रही है, क्या हाल बना लिया है, रो रो के पूरा मुंह लाल हो गया है, आंखें भी रो के सूज गई हैं। पीछे से पुष्पा और आशा दोनों मुंह दबाए हंसे जा रही थी। बुआ बोली, हमारी सुमति सयानी हो गई है। सुमति कुछ ना बोल रही थी, उसे तो अपनी चोरी ना पकड़ी जाए इस चीज का डर था। भाभी बोली, चलो यहाँ कहाँ आ गए सब, आंगन में चलो, वहीं सब बैठेंगे। मौका देख पुष्पा और आशा भी वहां से निकल गई। शाम को सुमति को गांव की सरोज दीदी आई थी सजाने के लिए। गांव की अक्सर लड़कियों को सरोज दीदी ही सजाती थी। सुमति को उन्होंने शांत बैठने को बोला, पर चुलबुली सुमति का कहाँ शांत बैठने वाली थी। सरोज ने बोला, देख सुमति, अगर तू शांत नहीं बैठेगी तो मैं अपना काम बिल्कुल भी नहीं कर सकूंगी और चाची जो कि सुमति की माँ है उससे बोल दूंगी। सुमति बोली, नहीं दीदी, अब हम बिल्कुल शांत रहेंगे, माँ से कुछ मत कहना। थोड़ी देर में सुमति को सरोज सीता मैया की तरह बहुत सुंदर से संवार गई। सुंदर सी सुमति अब और सुंदर लगने लगी। बुआ ने जैसे ही सुमति को देखा, काजल का टीका लगाकर बोली, नजर न लग जाए मेरी बिटिया रानी को। सुमति बोली, बुआ यह सब बहुत भारी है, कुछ इनमें से कम कर दो। बुआ बोली, चुप कर, सब दुल्हन ऐसे ही तैयार होती हैं। बारात गांव में आने की खबर मिली है, सब लोगों की दौड़ भाग और तेज हो गई। द्वार पूजा की सारी तैयारियां शुरू होने लगी। पूजा की थाली, फल फूल, माला सब कुछ देख कर तैयारी कर रही थी। द्वार पर बारात आने के बाद द्वार पूजा की रस्म शुरू हुई। सभी लोग दूल्हा देखने चले गए। सुमति कमरे में अकेली थी, वो इधर उधर कमरे में टहल रही थी। तभी ममता बुआ कमरे में आ गई। सुमति उन्हें देखकर बहुत खुश हुई और गले लग गई। ममता ममता बुआ सुमति के हाथ में पचास रुपए देते हुए बोली, खुश रह बिटिया। सुमति ने रुपए देख वापस बुआ के हाथ पर रख दिए और बोली, ये क्या कर रही हो बुआ, मुझे नहीं चाहिए ये सब। बुआ बोली, बिटिया यह मेरा प्यार है, अब हम जाते हैं, गांव की किसी औरत ने देख लिया तो मुसीबत हो जाएगी। सुमति गुस्से में बोली, क्यों होगी मुसीबत, कोई कुछ बोल के तो देखे, फिर मैं उसे देख लूंगी। बुआ बोली, बेटा तू नादान है, तुझे कुछ नहीं पता, चल मुझे जाने दे, मैं जाती हूँ। इतना बोलकर बुआ कमरे से निकल गई। तभी भाभी अंदर आई और बोली, ये ममता जीजी आई थी क्या? सुमति बोली, नहीं तो भाभी, कोई नहीं आया। भाभी बोली, तो कोई सफेद साड़ी में शॉल ओढ़े? सुमति कहने लगी, बदल बात को बदलते हुए बोली, क्या बात है भाभी, कोई भी नहीं आया सफेद साड़ी में।
भाभी तुम तो आज गजब लग रही हो, भैया तो आज तुम्हें देखकर खुश हो जाएंगे। सुमति ने अपनी बात बदल दी। सुमति की बात सुनकर भाभी शर्मा गई और बोली, सुंदर तो मैं हूं ही, बस समय नहीं मिलता सजने संवरने का, इसलिए ऐसी दिखती थी। द्वार पूजा के बाद सारे बाराती खाना खाने चले गए। अनिल के फूफा जी हर जगह कमी निकाल रहे थे। खाना ठंडा है, नाश्ता अच्छा नहीं है, हमारा स्वागत ठीक नहीं हुआ। सुमति के बाबूजी हर जगह हाथ जोड़े खड़े रहे, बात बात पर और बिना गलती के माफी मांग रहे थे। जयमाला की रस्म शुरू हुई। सुमति को पुष्पा और आशा स्टेज की तरफ ले जा रही थी, जहां अनिल पहले से ही खड़ा था। सुमति स्टेज पर पहुंची। पहले माला सुमति को डालने को बोला गया। अनिल के दोस्तों ने उसे गोद में ऊपर उठा लिया और सुमति को चिढ़ाने लगे। सुमति मनी मन सोच रही थी, मन तो करता है यहाँ से कहीं दूर चली जाऊं, पर माँ बाबूजी का ख्याल आ जाता है। सुमति जयमाला लिए जो खड़ी थी, जो कुर्सी पर चढ़ी, वहां पर एक कुर्सी डली हुई थी और उस पर झट से चढ़ गई और वहां सब देखकर यह चकित रह गए और उसने माला डाल दी। सुमति मुंह नीचे करके खड़ी हो गई। तब अनिल ने सुमति को माला पहनाई। इसी तरफ शगुन की रस्में भी पूरी हो गईं। सभी बारातियों से बाबूजी खाने के लिए पूछ रहे थे। सबके खा लेने के बाद बाबूजी घर में आके बोले, शादी की सब तैयारी हो गई है, अनिल जी आ रहे हैं। सुमति ने बाबूजी को देखकर पूछा, बाबूजी आपने खाना खाया? तो बाबूजी बोले, नहीं बिटिया, मैं और तेरी माँ कन्यादान के बाद खाएंगे। सुमति बोली, मेरी वजह से आप दोनों को भूखा रहना पड़ रहा है। शादी के लिए तो मंडप में अनिल आ चुका था। सुमति को शादी के लिए आंगन में बुलाया गया। सुमति पीली साड़ी और ससुराल से दिए गए गहने पहनकर तैयार हुई थी। सुमति के लंबे बाल आगे करे हुए थे। पीली साड़ी में वह सीता माता के जैसे लग रही थी। एक लाल चुनरी में सुमति का लंबा घूंघट करके आंगन में ले आए और शादी के मंत्र शुरू हो गए। जैसे जैसे बोला जा रहा था सुमति वैसे वैसे कर रही थी। पंडित जी एक एक कर सातों वचन बोलने लगे और सुमति को फिर जो कहने लगे और लड़के को भी दोहराने के लिए बोला। सुमति और लड़के दोनों दोहरा रहे थे। फिर सिंदूर दान शुरू हुआ। खूबसूरत सिंदूरा में सुमति की मांग अनिल ने भरी। सुमति की आंखों में आंसू आ गए। वहां खड़ी बुआ, भाभी, माँ, बाबूजी सबकी आंखें नम हो गईं। सबकी आंखों में आंसू होते हैं। सुमति अब सुहागन हो गई थी। शादी की सभी रस्म पूरी होने के बाद पंडित जी सुमति को समझाने लगे, अब ये सिंदूरा तुम्हारा है, इसके रखने की जिम्मेदारी तुम्हारी है, इसके भी अपने ही नियम है। ध्यान से सुनो बेटिया, सिंदूरा वही रहेगा जहाँ तुम रहोगी। यह तुम्हारे लिए उतना ही महत्वपूर्ण होगा जितना तुम्हारे पति। इसका लाल रंग कभी भी कम ना हो, इसमें जो सिंदूर कभी समाप्त नहीं होना चाहिए। सुमति सारे नियम ध्यान से सुन रही थी। शादी के बाद दोनों नवजोड़ा सबका आशीर्वाद लेने लगे। सब दोनों को आशीर्वाद दे रहे थे, सदा सुखी रहो, तुम्हारा सिंदूरा की चमक कभी कम ना हो। अब बारातियों की विदाई का समय था। सुमति का गौना जो शादी के बाद की विदाई थी, उस समय ना करके कुछ समय बाद के लिए टाल दी गई। शादी के दो साल बाद अब उसका गौना होना था, इसलिए सभी बारातियों को ही विदा करना था। सुमति के बाबूजी और मुकेश ने मिलकर सभी मेहमानों को बहुत अच्छे से कपड़े, रुपए और मिठाई दे के विदाई दी। दहेज का सामान और जेवर अनिल और उसकी माँ को सौंप के सारा सामान ध्यान से भिजवाने लगे। सुमति की सास सुमति से मिलने गई। सुमति ने उनके पैर छुए। वो बोली, इन दो सालों में सारा घर का काम अच्छे से सीख लेना। अब शादी हो गई है तुम्हारी, सारी जिम्मेदारियां बहुत अच्छे से समझ लेना और अपना सिंदूरा का बहुत जो ध्यान रखना, कोई कमी ना हो, समझी? सुमति ने हाँ में सिर हिला दिया। सभी बारातियों के साथ अनिल और सुमति की सास भी चले गए। धीरे धीरे सभी रिश्तेदार भी चले गए। पूरा घर सूना हो गया। सुमति काफी दिनों की छुट्टी के बाद स्कूल जाने के लिए तैयार होने लगी तो माँ ने बोला, सुमति सिंदूरा में से सिंदूर लगा लेना, पूरब की ओर मुंह करके ही लगाना। सुमति सिंदूर लगाती, अक्सर सिंदूर लगाते समय उसके कपड़े भी सिंदूर में रंग जाते। धीरे धीरे सुमति ने सब सीख लिया। भैया और बाबूजी कर्ज उतारने की कोशिश में बहुत मेहनत करते। धीरे धीरे समय बीत रहा था। सुमति की शादी को एक साल हो गया। बाबूजी की तबीयत अब अधिक काम करने के कारण खराब रहने लगी। सुमति ने कई बार मना किया कि काम करने को आ, घर पर जो गिरवी रखा था उसे भी देखना था। उसके बापू उसे समझाते। इन मुसीबत के समय में और मुसीबत हो गई जब पता चला कि मुकेश फैक्ट्री में काम करते हुए हाथ में उसे चोट लग गई और सीधे हाथ की तर्जनी उंगली कटकर अलग हो गई। जब घर में फोन आया तो सुमति ने फोन उठाया तो मुकेश के दोस्त का फोन था। उन्होंने बताया मशीन में मुकेश का हाथ आ गया जिससे उसके हाथ में चोट लगी है। हम उन्हें अस्पताल ले गए।
आप अपने यहाँ से किसी को भेज दें। यह खबर सुनकर माँ बाबूजी बेचैन हो उठे। भाभी तो यह सुनते ही बेहोश हो गई। सुमति सभी को संभालते हुए कहने लगी और भाभी के मुंह पर बार बार पानी के छींटे देकर उन्हें होश में लाने की कोशिश कर रही थी। बहुत देर बाद सभी शांत हुए। सुमति बोली, बाबूजी भाभी जी के साथ आप शहर चले जाएं, भाभी भैया को देखेगी तो शायद इन्हें तसल्ली मिले। माँ ने बोला, आ तो ठीक कहती है सुमति, अपनी भाभी को जाने के लिए तैयार कर दे। भाभी ने जाने की तैयारी कर ली। बाबूजी ने जितने रुपए इकट्ठा किए थे उनमें से कुछ रुपए लेकर बाबूजी शहर के लिए चले गए। घर में सुमति और उसकी माँ दोनों और दोनों बच्चे थे। अगले दिन बाबूजी ने पड़ोसी के मोबाइल पर फोन करके बताया कि दो दिन बाद आना होगा और मुकेश को साथ लेके आएंगे और सब ठीक है। दो दिन बाद वो लोग घर आ गए। बाबूजी बोले, अभी मुकेश को आराम करने के लिए बोला गया है। इन सब में बहुत खर्चा हो गया। करीब पंद्रह दिन बाद मुकेश के ठीक होने पर वो दोबारा से नौकरी के लिए शहर चले गए। इस बीच कई बार मुनीम के यहाँ से आदमी रुपए मांगने आता रहा। देखते ही देखते गौने का समय भी पास आ गया। पंडित जी ने चौदह दिन बाद का मुहूर्त निकाला। घर में सब गौने की तैयारी करने लगे। बाबूजी रुपए की कमी से बहुत परेशान थे। सुमति ने अपने आगे पढ़ने की और कुछ बनने की इच्छा को मन ही मन जो दबा दिया था और गौने की तैयारी में लग गई थी। गौने के दो दिन रह गए थे। अगले दिन मुकेश भैया आने वाले थे। बाबूजी के पास मुकेश का फोन आया। उन्होंने बताया कि एक गांव में बहुत बड़ा कैंप लगा है। वहां के डॉक्टर से के साथ जो अमित भी गया था, अचानक किसी अफवाह से भगदड़ मच गई जिससे टेंट टूट गया। कई लोग उनके अंदर फंसकर मर गए। अमित भी उनमें से था। सर पर टेंट, उसका जो सर था उस उसमें जो टेंट में लगा हुआ लोहे का डंडा अमित के सिर में लग गया और चोट गहरी होने से खून ज्यादा बहने के कारण उसकी मौके पर ही मौत हो गई। इतना सुनते बाबूजी धम से जमीन पर बैठ गए। माँ सुमति और भाभी घबराते हुए बाबूजी को हिला हिला कर पूछ रही थी। बाबूजी तो पत्थर बन गए थे। बार बार माँ बोले जा रही थी कि सुमति के बापू क्या बात है, बताओ तो सही, मुकेश तो ठीक है ना, मेरा दिल बैठा जा रहा है। बाबूजी ने रोते हुए सारी बात बताई। माँ यह सुनकर सर पकड़कर बैठ गई। सुमति को समझ नहीं आ रहा था यह सब क्या हो रहा है। उसके साथ ही सारे घर में मातम छा गया। सब बहुत तेज तेज रोने लगे। गांव के लोग भी आ गए। थोड़ी देर में गांव की औरतों ने सुमति के हाथ की चूड़ियां तोड़ के निकाल दी और सिंदूर भी पोंछ के साफ कर दिया। सब बोल रहे थे, सुमति बहुत अभागन है, इसकी किस्मत तो फूट गई, भरी जवानी में विधवा हो गई। अमी अनिल के घर से एक आदमी आया और सिंदूरा मांगा। जब पति का देहांत हो जाता है तो सिंदूरा उसकी चिता के साथ जला दिया जाता है।
माँ सिंदोरा देती हुई बोली, न जाने किसकी नज़र लग गई सिंदोरा को, सारा रंग बेरंग हो गया। सुमति अब बहुत शांत रहने लगी थी, ना ठीक से खाती थी, ना ठीक से सोती और ना ही किसी से बोलती थी। ना तो अब बगीचे के आम खाती, ना ही पानी पूरी। पिताजी भी अब बहुत बीमार हो गए, दिन पर दिन हालात खराब होती जा रही थी। पिताजी ने सुमति को बुलाया और प्यार से समझाया, सुमति तू तो मेरी बहादुर बिटिया है, हम आज हैं कल नहीं रहेंगे, पर तू हार नहीं मानना जिंदगी से, हमेशा अपना ध्यान रखना, कभी जीवन को ख़त्म करने या आत्महत्या करने की कोशिश कभी मत करना बिटिया। सुमति की आंखों में आंसुओं की धारा बरस पड़ी। वो कुछ नहीं बोल रही थी। रात में बाबूजी को खाना देके सुमति सोने चली गई। अगले दिन सुमति की माँ बाबूजी को जगाने गई। वो बार बार सुमति के बाबूजी को बोल रही थी, पर बाबूजी का शरीर ठंडा पड़ गया। माँ ने सुमति को आवाज़ लगाई, अरे ओ सुमति, ओ लवकुश, जरा देखो ना, तुम्हारे बाबूजी तो जाग ही नहीं रहे। आवाज़ सुन के पड़ोस के चाचा भी आ गए। उन्होंने भी नब्ज जांची और बताया कि बाबूजी तो अब नहीं रहे। यह सुनकर घर में एक बार फिर से मातम फैल गया। माँ और भाभी का रो रो कर बुरा हाल था। सुमति माँ को गोद में लेके रोए जा रही थी। गांव की औरतें बोल रही थी, सुमति बहुत अशुभ है, खुद सफ़ेद साड़ी में है और माँ को भी सफ़ेद साड़ी ही ला दी। भाभी यह सब सुन रही थी। मुकेश भैया को खबर हुई तो वो भी शहर से आ गए। अंतिम संस्कार पूरा। चुलबुली सी सुमति अब ना तो कुछ बोलती ना ही कुछ कहती थी। एक के बाद एक दुख के आने से उसके चेहरे पर उदासी छा गई। होठ सूख गए, आंखों के नीचे काले घेरे पड़ गए। मुनीम जी ने आके बोले, अब तुम इस घर को खाली कर दो, इस घर में अब तुम नहीं रहोगे। तुम्हारे बाबूजी ने उधार नहीं चुकाया। उस समय मुकेश के पास भी इतने रुपए नहीं थे कि वो उधार चुका सके। ऐसे में भाभी ने बोला, हम सब आपके साथ ही शहर चलेंगे, वहीं रहेंगे। यह सुनकर माँ बेटा कहने लगी, बेटा इस घर में तुम्हारी बाबूजी की यादें जुड़ी हैं, हम कैसे छोड़कर जा सकते हैं। माँ की बात सुन के मुकेश बोला, माँ यह घर मैं नहीं बचा सकूँगा, जो सुधा ठीक कहती है, आप मेरे साथ शहर चलो। मुकेश की पत्नी का नाम सुधा था, इसलिए वो बोला, सुधा का जो राय है वह बिल्कुल सही है।
घर छोड़ के जाने का ना तो सुमति का मन था और ना ही माँ का, पर और कोई रास्ता भी नहीं था। कुछ दिनों बाद मुकेश भैया के साथ सबको शहर के लिए निकल पड़े। माँ बाबूजी की फोटो लिए घर की दहलीज ऐसे छोड़ रही थी मानो दिल पर भारी पत्थर रखा हो। माँ सुमति से बोली, सुमति, जब मैं दुल्हन बनकर इस घर में आई थी तब मैंने सोचा यहाँ से मेरी अर्थी ही जाएगी, पर आज मुझे जीते जी यह घर छोड़ना पड़ रहा है। इसके हर कोने में तेरे बाबूजी की याद समाई है। शहर पहुंचकर देखा कि घर बहुत छोटा था। मुकेश भाभी को सब बताने लगा, कहाँ क्या है। लव कुश माँ से बोले, दादी यह घर अच्छा नहीं है, हम कब अपने घर जाएंगे। माँ बिना कुछ बोले रोने लगी। भाभी का व्यवहार भी बदल रहा था। सुमति को ही घर के सारे काम करने होते थे। भाभी बोलने लगती, इतनी महंगाई में घर चलाना आसान थोड़े ही ना है। माँ की दवाई का भी ध्यान सुमति रखती और सारी कड़वी बातें भी सुनती रहती, घर का सारा काम भी करती। एक रोज माँ को लकवा मार गया। मुकेश ने बहुत दवाई कराई पर कोई फर्क नहीं दिखा। माँ ने बिस्तर पकड़ लिया। वो बिस्तर पर ही रहती और सुमति सिराने बैठ के बहुत रोती। उसे अपने बाबूजी की बहुत याद आती थी। कुछ दिनों बाद माँ भी बाबूजी के पास चली गई। यह सब देख सुमति का मन हुआ कि जहर खा ले, पर अपने बाबूजी की बात याद करके रुक गई। भाभी के ताने अब और कड़वे हो गए थे। वो बोलती, सबको खा गई, अब किसे खाएगी। उन्होंने भैया से कई बार सुमति को विधवा आश्रम छोड़ने को बोला, पर वो भैया जो भाभी पर गुस्सा हो जाते। जब सारे प्रयास असफल हो गए तब वो सुमति के पास आई और बोली, सुमति तू खुद ही अपने भैया से बोल दे कि तुझे आश्रम छोड़ दे, मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, तू मेरा सुहाग को बना रहने दे। सुमति बोली, भाभी ये आप क्या बोल रही हो, मेरे से तुम्हारा सुहाग को कैसा खतरा है। वो बोली, देखो सुमति, तुम एक विधवा हो और विधवा बहुत अशुभ होती है, उसकी परछाई भी सुहागन के लिए सही नहीं होती। सुमति बोली, भाभी ये तो अंधविश्वास है। तब उसकी भाभी बोली, जो भी है मैंने तुमसे तो कुछ नहीं कहा ना, है? मांगा तो बस एक ही बात मांगी है कि मेरे पति को बख्श दो, आज तक तो मैंने तुमसे कुछ नहीं कहा। सुमति के पास अब कोई रास्ता नहीं था। वो भैया से बोली, भैया आप मुझे आश्रम छोड़ दें, वहाँ हमारे जैसे और भी लोग रहते होंगे, वहीं सही जगह है मेरे लिए, भैया आप बस हमें वहीं छोड़ दीजिए। मुकेश बोला कि तुझे तेरी भाभी ने कुछ बोला है? तो वो बोली, नहीं किसी ने कुछ नहीं बोला और मैं वहाँ जाना चाहती हूँ। बहुत बहस के बाद उसका भाई मुकेश मान गया। अगले दिन सुमति माँ बाबूजी की फोटो लेकर और अपना बक्सा ले जाने के लिए तैयार हो गई।
लव कुश सुमति से चिपक गए, बोलने लगे, बुआ मत जाओ। सुमति बोली, दूर नहीं जा रही बेटा, आज आया करूंगी मिलने के लिए। जाते जाते भाभी से मिलके बोली, भाभी जो तुम चाहती थी वो हो गया। आश्रम पहुंचकर सुमति ने देखा आश्रम बहुत बड़ा था। चारों ओर सफेद साड़ी में महिलाएं घूम रही थीं। सुमति भी वहां के ऑफिस में बात करके वहां रहने के लिए कमरा पता कर लिया। एक कमरे में दो औरतें रहती थीं। सुमति कमरे में जाके माँ और बाबूजी की फोटो को सीने से लगाकर बहुत देर तक फूट फूट कर रोती रही। अकेले अगले दिन सबके साथ सुमति आश्रम के मंदिर गई। मंदिर में कृष्ण भगवान की मनमोहिनी मूर्त थी। थोड़ी देर में एक महिला आके बोली, आज वो बड़े साहब आए हैं, सबको शॉल और मिठाई बांट रहे हैं, आपको भी देने के लिए बुलाया है। सब वहां से चली गई, पर सुमति वहीं बैठी रही। एक टक कृष्णा की मूर्ति को निहार रही थी। दुख उसके आंसू जो आंखों से छलक रहे थे। इसी दुख में वो पूजा करते हुए भजन गाने लगी। वो बड़े साहब जो शॉल और मिठाई दे रहे थे वे कोई और नहीं, अनिकेत के पिता थे। उनके साथ अनिकेत भी आया था। अनिकेत के बड़े भाई की शादी के बाद बेटी हुई है, इसलिए यहाँ सबको मिठाई बांट रहे थे। सुमति की आवाज़ सुन के अनिकेत चौंक गया। वो तुरंत उसकी आवाज़ पहचान गया। वो बेचैन हो गया, इधर उधर देखने लगा, आवाज़ की ओर बदहवास होके भागने लगा। मंदिर में आकर वह रुक गया और हाँफने लगा और उसे कोई सफ़ेद साड़ी में मूर्ति की ओर मुंह करके बैठी दिखाई दी। अनिकेत फिर चारों ओर देखने लगा। फिर उसे एहसास हुआ, यह आवाज़ वाली महिला यही है। वो आवाज़ देता रहा। सुमति एकाएक आवाज़ सुमति की बंद हो गई। अनिकेत के दिल की धड़कन बढ़ गई। जब सुमति ने पीछे मुड़कर देखा तो अनिकेत चौंक गया। वो प्यारी सी चुलबुली सी लड़की आज किस हाल में है। सुमति अनिकेत को देखकर बोली, शहरी बाबू आप? अनिकेत का एक पल मन हुआ कि वो सुमति को जोर से गले लगा ले। वो लड़की जिसे सफ़ेद रंग तनिक भी पसंद नहीं था, आज ऊपर से नीचे सफ़ेद रंग में है। वो फूल सा चेहरा मुरझा गया। सुमति को देखकर उसके दिल ने उसके दुख का अंदाजा लगाया जा सकता था। अनिकेत की आंखें सुमति को देखकर भर आईं। बड़ी मुश्किल से उसने खुद को संभाला और पास आके बोला, कैसी हो सुमति, ये क्या हाल बना लिया तुमने? सुमति मुंह नीचे करके बोली, किस्मत का थप्पड़ है बाबूजी। अनिकेत का दिल बहुत दुखी था। जो लड़की बस शरारत भरी बातें करती थी, आज वो कितनी गंभीर हो गई है, कैसी गंभीर बातें कर रही है। अनिकेत कृष्ण भगवान की मूर्ति की ओर देखकर मन ही मन बोला, हे कान्हा, मैंने तुमसे कहा था सांवरी को मुझसे दोबारा जरूर मिलाना, पर ऐसी हालत में मिलेगी यह तो मैंने कभी सोचा नहीं था, यह कभी नहीं चाहा। अनिकेत ने सुमति से इस हाल के बारे में सब कुछ पूछा। सुमति ने रोते हुए सारी बातें बता दी। अनिकेत को यह सुनकर बहुत दुख हुआ। थोड़ी देर में अनिकेत का ड्राइवर आ गया और बोला, चलिए वकील बाबू, बड़े साहब बुला रहे हैं। सुमति अनिकेत की तरफ देखती हुई बोली, आप वकील बाबू बन गए हैं? अनिकेत मुस्कुराते हुए बोला, जी खानदानी पेशा है, पिताजी इस शहर के बहुत बड़े वकील हैं, भैया भी वकील हैं और भाभी समाज सेविका हैं, नारी सम्मान नाम की एक संस्था चलाती हैं, माँ भी उसमें उनका साथ देती हैं। अब मैं चलता हूँ, फिर मिलेंगे। सुमति का वहाँ बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। एक रात करीब ग्यारह बजे दरवाजे पर दस्तक हुई। सुमति आवाज से उठी और दरवाजा खोला। आश्रम की एक महिला दरवाजे पर खड़ी थी। उसने सुमति को उसके साथ रहने वाली कुसुम को आवाज दे के बोला, चलो आश्रम की बड़ी दीदी, जो आश्रम की वार्डन थी, दोनों को आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। उस वह गुस्से में बोली, ये बहाना बड़ी दीदी को बताना। सुमति को कुछ समझ नहीं आ रहा था, ये सब क्या हो रहा है। सुमति और कुसुम उसके पीछे पीछे चल दी। बड़ी दीदी के यहाँ पहुंचकर देखा तो दो आदमी बैठे थे। दीदी ने उन दोनों से बोला, बाहर बस खड़ी है, जाओ उसमें बैठ जाओ। सुमति आश्चर्य से बोली, दीदी हम कहाँ जा रहे हैं इतनी रात में? सुमति के जवाब सुन के वह गुस्से में बोली, कुसुम इतने दिनों से यह तेरे साथ रह रही है, तूने इसे कुछ नहीं बताया? क्यों नहीं? मुझे सवाल करने वाले लोग पसंद नहीं है, जा रास्ते में कुसुम बता देगी। सुमति कुसुम के साथ चल दी। रास्ते में कुसुम ने बताया, ये हमसे जबरदस्ती वेश्यावृत्ति कराते हैं, जो भी इनका विरोध करता है उन्हें मारकर आश्रम के पीछे बगीचे वाली जगह पर जला के गाड़ देते हैं। हम कहीं और जा नहीं सकते, परिवार वालों ने पहले ही हमें त्याग दिया है। सुमति यह सब सुनकर उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उन दोनों लड़कों ने जबरदस्ती उन्हें बस में बिठाया, जहां पहले से ही आश्रम की कई महिलाएं थीं जो बिना कुछ बोले शांत बैठी थीं, शायद हालात के साथ समझौता कर चुकी थी। सुमति कैसे भी वहां से निकलने की सोच रही थी। सुमति को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, अब वह इस मुसीबत से कैसे निकले। मन ही मन वह अपने कान्हा को मना रही थी, हे कान्हा, जैसे तुमने द्रौपदी की लाज बचाई वैसे ही आज मेरी भी बचा लो। सुमति घबराहट के कारण रोए जा रही थी। वो बस एक होटल के बाहर जाकर रुकी, तभी महिलाओं के होटल के अंदर भेज दिया गया। सुमति हमेशा मौके की तलाश में रहती, कैसे भी यहाँ से निकल जाए, पर कोई मौका नहीं मिला उसे। एक एक करके सभी महिलाओं को अलग अलग कमरे में भेजने लगे, जहाँ पहले से ही कोई ना कोई आदमी मौजूद था।
सुमति को भी एक कमरे में ले गए। सुमति बहुत रोई, गिड़गिड़ाई, पर उसे उन लड़कों ने कमरे में धक्का दे दिया। सुमति जैसे ही कमरे में पहुँची, वहाँ एक अधेड़ उम्र का आदमी जो झट से उसने कुंडी बंद कर दी। कमरा बहुत सुंदर सजा हुआ था, बहुत सी मूर्तियाँ और गुलदस्ते थे। सुमति बुरी तरह डरी हुई थी। वो उसके आगे हाथ जोड़ के बोली, मुझे जाने दो, रहम करो। पर वो आदमी दुष्टता भरी हँसी से बोला, ऐसे कैसे जाने दूँ तुम्हें? तेरे लिए पूरे पैंतालीस हजार रुपये खर्च किए हैं, पहले उन्हें वसूल। वो किसी भूखे भेड़िए के जैसे उस पर झपटा। सुमति उससे जितना दूर जा सकती थी उससे उतनी दूर भागी। अंत में दीवार से लगकर खड़ी हो गई और हाथ जोड़ के लाचारी से रहम की भीख मांग रही थी। पर वह मानव के भेष में दरिंदा था। उसे सुमति को कस के अपनी बाजुओं में दबोचा। सुमति खुद को छुड़ाने का बहुत प्रयास कर रही थी, पर उसके ताकत के आगे सब विफल हो रहा था। सुमति बार बार हाथ मार रही थी और वो दरिंदा जानवर की तरह उसे दबोचे जा रहा था। सुमति के हाथ पर उसके नाखून के खरोंच के जो निशान लग गए जिनसे खून बह रहा था। सुमति के कपड़े जगह जगह से फट गए थे। सुमति अपने पूरे जोर से खुद को बचाने की कोशिश कर रही थी। इसी बीच सुमति के हाथ वहीं मेज पर रखी पीतल की मूर्ति आ गई। सुमति ने पूरे जोर से उस मूर्ति से उस आदमी के सर पर दे मारा। वो आदमी सर पकड़ के गिर गया और गिरते ही बेहोश हो गया। सुमति चौंक गई और वहां से निकलने के लिए दरवाजे की कुंडी खोली। जैसे ही मेन गेट पर पहुंची तो देखा दोनों लड़के जो बस लेके आए थे वहीं बैठे ताश खेल रहे थे। सुमति को अब कोई दूसरा रास्ता खोजने लगी। जैसे तैसे उसे पीछे एक खिड़की दिखाई दी जिससे बाहर जा, जा जाया जा सकता था। वहां से कूदकर वह भागने लगी। बदहवास होते हुए रोते हुए वो बस भागे जा रही थी। उसे अब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ जाए। अब उसने सोच लिया कि वह खुद को खत्म कर लेगी। एक औरत के लिए उसके सम्मान से बढ़कर कुछ नहीं होता। सबसे ज्यादा कमजोर वो तभी हो जाती है जब उसके सम्मान को संकट आ जाता है। रास्ते में उसे एक बहुत बड़ा पुल दिखाई दिया। वो भागते हुए उस पुल पर पहुंची। वहां बहुत से वाहन आ जा रहे थे। उसने पुल के नीचे देखा तो रात में पानी हल्की रोशनी में जो बहुत भयावान लग रहा था। सुमति रोते हुए बोली, बाबूजी मुझे माफ कर देना, पर अब मैं जी नहीं सकती, ये दुनिया मुझे जीने नहीं देगी। सुमति को इन सबसे इन सब की खबर नहीं थी कि कोई कार वहीं रुक गई। जैसे ही सुमति ने छलांग लगाने की कोशिश की, कोई हाथ उसे जोर से पकड़े हुए था। सुमति को उस समय होश नहीं रहता तो बस चिल्लाती है कि मुझे छोड़ दो, मुझे मरना है। सुमति को बचाने वाला हाथ अनिकेत का था। अनिकेत उसका बड़ा भाई अजय दोनों ही पास के शहर से घर लौट रहे थे। रास्ते में सफेद साड़ी में किसी औरत को ऐसे पुल के पास खड़ा देखकर उन्हें शक हुआ कोई आत्महत्या तो नहीं कर रही। अजय ने उसके पास कार रोक दी और तुरंत बचाने के लिए दोनों बाहर निकले, पर यह उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि वो लड़की सुमति होगी। सुमति अनिकेत को देखकर बोली, बाबूजी, वो हमें मार देंगे। रोते हुए बोलते बोलते बेहोश हो गई। अनिकेत ने उसे अपनी बाहों में थाम लिया और बोला, भैया, अजय से बोला कि अनिकेत इन्हें घर लेकर चलते हैं। अनिकेत ने सुमति को कार में लिटाया और घर की ओर चल दिए। घर पहुंचकर जैसे जैसे ही दरवाजे पर पहुँचे, भाभी नैना ने दरवाज़ा खोला और बोली, कितनी देर लगा दी, एक तो मम्मी पापा भी बाहर गए हैं, मैं अकेले ही यहाँ रह रही थी। और जब उनकी नज़र अनिकेत के बाहों पर पड़ी जो उसके हाथों में बेहोश सुमति को ले रखा था, तो आश्चर्य से बोली, ये क्या है भैया? भैया बोले, अंदर चलो बताता हूँ। अंदर पहुंचकर अनिकेत ने सुमति को सोफे पर लिटाया। नैना भाभी ने फर्स्ट एड बॉक्स मांगा और पानी। फिर अनिकेत ने भाभी को और भैया को सुमति के बारे में सब बताया कि वो किस गांव की है, यहाँ कैसे पहुंची। फिर अनिकेत ने पानी की कुछ छींटे सुमति के चेहरे पर मारी, जिससे वह होश में आ गई और होश में आ गई और मुंह को अपने आंचल से ढककर रोने लगी। सुमति को इस तरह रोते देखकर अनिकेत का मन बेचैन हो रहा था। वो बार बार सुमति से रोने की वजह पूछ रहा था। उसे चुप कराने के लिए उसके कंधे पर हाथ रखने के लिए बढ़ाया, फिर संकोचवश पीछे कर लिया। नैना भाभी को इशारा किया। भाभी ने सुमति के कंधे पर हाथ रखकर पूछा, बड़े प्यार से पूछा, सुमति मुझे बताओ, मैं भी एक औरत हूँ, तुम्हारा दर्द समझ सकती हूँ। सुमति से सकते हुए धीरे धीरे सुमति ने सारी बात बता दी। अनिकेत के साथ अजय नैना को भी बहुत गुस्सा आया। आश्रम के नाम पर ये सब हो रहा है। मजबूर औरतों को सहारा देने के बजाय ये लोग उनकी मजबूरी का इस कदर फायदा उठा रहे हैं। हमें इनके खिलाफ सख्त कदम उठाना चाहिए। इन सब बातों से अजय शांत बैठे थे। नैना नारियों के सम्मान के लिए समाज सेविका के रूप में संस्था चलाती थी, इसलिए उन्हें इन सब के खिलाफ जल्दी से जल्दी कुछ करना था। अजय कुछ सोच के बोले कि अनिकेत, घर में प्यार से अनिकेत को अनी बुलाते थे। वो आश्रम राजनीति के जाने माने नेता गिरवर जी का है। वो पिताजी के बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। उनके खिलाफ लड़ना आसान नहीं होगा। सुमति रोते हुए बोली कि मैं भी उस आश्रम में अब नहीं जा सकती, इससे अच्छा होगा कि मैं जहर खा लूं। सुमति की बात सुन के अनिकेत बोला, नहीं, तुम हमारे यहीं रह लेना। सुमति बोली, नहीं, मैं यहाँ नहीं रह सकती। नैना बोली, मैं जो संस्था चलाती हूँ तुम वहाँ रह लो, वहाँ और भी बहुत सी महिलाएं रहती हैं। सुमति को यह बात ठीक लगी। नैना ने उसके जिस्म पर एक खरोंच जो लगी हुई थी उन पर दवा लगाने लगी। अनिकेत का खून जो सुमति के घाव देखकर खोल रहा था। नैना ने सुमति के फटे कपड़े देखकर उसे कपड़े बदलने को बोली। सुमति बोली, पर भाभी मैं तो सफ़ेद साड़ी पहनती हूँ। नैना बोली, कोई बात नहीं सुमति, सफ़ेद रंग ही पहनना जरूरी नहीं है, मेरे और भी कपड़े हैं वो पहन लो। सुमति ने जवाब दिया, नहीं भाभी, माँ ने सफ़ेद को ही बोला था, अब ये रंग हमसे जुड़ गया है, हमें इसी के साथ जीवन बिताना है। सुमति की बात सुन के अनिकेत अपने मन में बोला, मैं तुम्हारे जीवन में इस सफ़ेद रंग को हटा के रहूंगा सुमति, मैं तुम्हारे जीवन में खुशियों के रंग जरूर भरूंगा। नैना ने सुमति को अपने कमरे में से एक हल्के रंग की का जो सूट दे दिया और बोली, मेरे पास तो यही है, अभी यही पहन लो, तुम्हारे कपड़े कई जगह से फट गए हैं। सुमति ने वो सूट पहन कर आई तो अनिकेत की नज़र उस पर ठहर गई। वो हल्के रंग का सूट जिसमें हल्के हल्के रंग के फूल बने थे और लाल लेस लगी हुई थी। नेट का दुपट्टा सिर पर रखे सादगी से सुमति बहुत सुंदर लग रही थी। सुमति अपने घाव के कारण बार बार परेशान हो रही थी। अनिकेत बोला, सुमति मैं इन दरिंदों को छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके खिलाफ कार्रवाई की मांग करूंगा। अजय बोला, अनिकेत जोश में होश मत खो बैठना, यह सब इतना आसान नहीं है। वो आश्रम किसी ऐसे इंसान का नहीं है, वो नेता गिरवर जी का है, जिनका नाम न केवल इस शहर में बल्कि हमारे देश में भी प्रतिष्ठित है। उनके खिलाफ लड़ना और इस तरह सुमति के वहां से भाग आने से वो लोग और सतर्क हो जाएंगे। सुमति की जान को खतरा भी हो सकता है। पहले इस बारे में पिताजी से पूछ लेते हैं, तब कुछ करेंगे। नैना भी अजय की बात से सहमत थी। सुमति को नैना ने आराम करने के लिए एक कमरे में सुला के कमरे के बाहर अब तीनों लोग इस समस्या के समाधान के बारे में सोचने लगे थे। सबको अब पापा का आने का इंतजार करना था, करना ही सही लगा। नैना ने सबको सोने के लिए बोला। अनिकेत बोला, आप लोग जाइए, मैं थोड़ी देर बाद चला जाऊंगा। नैना और अजय के वहां से जाने के बाद नैना और अजय के वहां से जाने के बाद अनिकेत सुमति के लिए बहुत चिंतित था। कहीं ना कहीं उसे भी डर था कहीं पापा मना ना कर दें। परेशान होके वो भी एक बार सुमति को देखकर अपने कमरे में सोने चला गया। आधी रात में सुमति के कान में जानी पहचानी सी आवाज आई, सुमति बिटिया, सुमति बिटिया। सुमति की आंख खुली, उसने देखा सामने बाबूजी और माँ खड़ी थी। सुमति खुशी और आश्चर्य से बोली, बाबूजी, माँ, आप लोग आ गए? आप लोग हमें छोड़कर कहाँ चले गए? आपको पता है हमारे साथ क्या हुआ है? आप लोग अपने साथ हमें क्यों नहीं ले गए? यहाँ हमारा कोई नहीं है, हमें किसके सहारे छोड़ गए हो? हम बिल्कुल अकेले हो गए हैं। बाबूजी बोले, बिटिया तू हमारी बहादुर बिटिया है, भगवान को पता है तू कितनी बहादुर है, इसलिए तुम्हारी इतनी परीक्षा ले रहे हैं। पर बिटिया तू कभी हार मत मानना, मुश्किलों से भागना नहीं, उसका सामना करना। अपने साथ साथ तुम्हारे ही जैसी जो और भी महिलाएं हैं उनका साहस बनकर हार कभी मत मानना। माँ मुस्कुरा के बोली, हम दोनों का आशीर्वाद तुम्हारे साथ है, मजबूत बनका बनकर जो मजबूर नहीं बिटिया, मजबूत बनना। इतना बोल के वो लोग ओझल हो गए। सुमति चिल्लाती रही, बाबूजी, माँ। तभी उसे किसी ने जोर से हिलाया। सुमति की आंखें खुली तो सामने नैना और अनिकेत खड़े थे। सुमति पसीने में भीगी हुई इधर उधर देख रही थी। थोड़ी देर में उसे एहसास हुआ उसे सपना देखा था। अनिकेत ने पूछा, क्या हुआ सुमति? बोली, कुछ नहीं, सपना देख रही थी, माफ करिएगा हमारी वजह से आप दोनों की नींद खराब हो गई। नैना बोली, कैसी बात करती हो सुमति, हम भी तो तुम्हारे अपने हैं। थोड़ी देर में नैना भाभी की बेटी रोने की के रोने की आवाज आई। वो बोली, उठ गई मेरी डॉल, हम देख कर आते हैं। अनिकेत तुम सुमति को पानी दे दो, थोड़ी देर बाद बात कर लो, कर लेना, सुमति को थोड़ा अच्छा लगेगा। नैना के वहां से जाने के बाद अनिकेत ने सुमति को पानी देकर वहीं पास में बैठा लिया और सुमति पानी की एक घूंट पीकर गिलास हाथ में लेकर बैठी थी। कमरे में शांति छाई हुई थी। सुमति अचानक से बोली, मुझे लड़ना है उनके खिलाफ, मैं ऐसे डर के दब के नहीं रह सकती, नहीं तो वे लोग ऐसे आश्रम की महिलाओं पर अत्याचार करते रहेंगे। मुझे नहीं पता यह सब कैसे होगा, पर मैं इसके लिए इनके खिलाफ लड़ना चाहती हूँ। अनिकेत सुमति की बात सुनकर खुश होते हुए बोला, हाँ सुमति, हम लड़ेंगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कल शाम को पापा आएंगे, तब उनसे बात करके हम आश्रम पर केस फाइल करेंगे। अभी तुम आराम करो। सुमति बोली, नहीं, अभी तो मैं जागी हूँ, अब तो इंसाफ की लड़ाई लड़नी है। जैसे तैसे रात बीत गई। सुबह नाश्ता करने के बाद अनिकेत सुमति को नैना के द्वारा बनाई गई संस्था पर लेकर गया। वहां सुमति को रहने के लिए एक कमरा दिया गया। अनिकेत बोला, आज शाम पापा आएंगे तो मैं उनसे बात करने के बाद तुम्हें बताऊंगा आगे क्या और कैसे करना है। सुमति को वहां छोड़कर अनिकेत वहां से चला गया।
सुमति उस संस्था में घूमने लगी। उसने देखा वहां की कुछ महिलाएं सिलाई और कुछ कढ़ाई कर रही थी। सुमति ने भी अपने गांव में बहुत सिलाई कढ़ाई की थी। सुमति ने उन महिलाओं से पूछा इन सब के बारे में, तो उन्होंने बताया हमें ऑर्डर मिलता है जिसे हम सब मिलकर पूरा करते हैं, जिससे हमें हर महीने वेतन भी मिलता है। यह सुन सुमति ने भी वहां काम करने की इच्छा जताई। उस संस्था की प्रबंधिका बोली, नैना मैम से बात करके बताएंगे आपको। उन्होंने फोन पर नैना से बात की। तब सुमति बोली, नैना मैडम ने बोला है आप उनकी बहुत खास है, आप जो चाहे कर सकती हैं। सुमति खुश होकर बोली, नैना भाभी कितनी अच्छी हैं। प्रबंधिका ने बताया कि इन सब के साथ साथ अनाथ आश्रम और स्कूल कॉलेज भी चलाती हैं। यह सुनकर सुमति के अंदर एक उम्मीद की किरण जाग गई। उसने अपनी आगे की पढ़ाई को पूरा करने और पढ़ाई का खर्च के लिए संस्था में काम करने का विचार बनाया। शाम को अनिकेत के मम्मी और पापा आए। रात का खाना खाने के बाद मम्मी पापा ने नैना की बेटी, जिसे सब प्यार से परी बुलाते थे, उसके साथ खेल रहे थे। तब अजय भैया की तरफ से अनिकेत ने बात शुरू की करने का इशारा किया। भैया ने बात शुरू करने के लिए पापा से बोले, पापा कुछ बात करनी है। आपके जो दोस्त हैं गिरवर जी, जिनके आश्रम भी चलते हैं। पापा बोले, हाँ हाँ, उनके बारे में क्या बात करनी है? तब नैना ने बोला, पापा आपने हमेशा औरतों के सम्मान की बात की है, आज भी बात एक औरत के सम्मान की है। यह सुनकर मम्मी ने आश्चर्य से बोला, क्या हुआ नैना, क्या बात है? आज अनिकेत ने सारी बात बताई। सारी बात सुन के पापा ने कहा, हाँ कहते हुए बोला, केस तो करना ही चाहिए, पर बेटा केस है बहुत मुश्किल, क्योंकि लड़ाई आश्रम के साथ साथ गिरवर नेता के खिलाफ भी है। हमारा पक्ष भी मजबूती के लिए बहुत ठोस सबूत होना चाहिए। आश्रम की अगर आधी महिलाएं भी एकजुट होकर इनके खिलाफ बयान दे दें तो बात कुछ बन सकती है। बाकी तुम्हारी मर्जी बेटा, मैं तुम्हारे फैसले के साथ हूँ। भैया बोले, केस तो लड़ेंगे, लेकिन अनी पर सारे सबूत जुटाने के बाद, जल्दबाजी में नहीं। अगले दिन अनिकेत और नैना दोनों संस्था गए सुमति से मिलने। जब अनिकेत को पता चला सुमति आगे पढ़ना चाहती है तो वह बहुत खुश हुआ और नैना से सुमति के दाखिला के लिए बोला। सुमति केस के विषय में जानने को बहुत ही उत्सुक थी। अनिकेत ने सारी बात बताई और समझाया, हमें बहुत से सबूत चाहिए। सुमति उदास हो गई। नैना ने सुमति के कंधे पर हाथ रखकर बोली, यह समय उदास होने का नहीं है, हिम्मत रखो, अब लड़ना है, आगे कैसे क्या करना है अब ये सोचो। अनिकेत बोला, कैसे भी करके सुमति तुम्हें और भी महिलाओं को आगे लाना होगा और आश्रम में चल रहे अत्याचार के खिलाफ आवाज उठा सको।
सुमति ने कुसुम से बात करने की सोची। उसने आश्रम में फोन पर फोन लगाया और अपनी पहचान छुपाते हुए कुसुम से बात कर एक मंदिर में मिलने को बुलाया। कुसुम मान गई। सुमति अनिकेत उससे मिलने गए। कुसुम को सुमति ने सब बता के मदद करने के लिए और महिलाओं को जो अपने साथ रहने को बोला, पर कुसुम डर गई और डर कर बोली, आश्रम वाले बहुत खतरनाक हैं, उनके खिलाफ आवाज़ उठाई तो मार देंगे, हमारा कोई नहीं है, इन सब के बाद हम कहाँ जाएंगे, हमें इस आश्रम में रहना है और हर हफ्ते के शनिवार और रविवार को होटल में जाना होता है, यह सब तो सहना है, सालों से चल रहा है यह सब, किसी की हिम्मत नहीं हुई आवाज़ उठाने की। तुम मुझे माफ़ करो, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। सबके समझाने पर भी वो नहीं मानी और वहाँ से चली गई। और वहाँ से चली गई तो सुमति थोड़ी देर शांत रहकर बोली, अब एक रास्ता है। वो बोली, मुझे उस आश्रम में जाना होगा, आज सोमवार है, बस होटल शनिवार और रविवार जाएगी, इससे पहले मैं वहाँ कुछ ना कुछ सबूत ले आऊंगी। अनिकेत सुनते ही उसने मना कर दिया, नहीं सुमति, यह बहुत खतरनाक होगा। नैना बोली, पर हमारे पास यही रास्ता है अनिकेत। बहुत मुश्किल से माना इस बात के लिए। नैना बोली, अनिकेत तुम सुमति को एक बड़ा मोबाइल और माइक्रो कैमरा दे दो, सुमति को वो भी सभी दस्तावेजों के बारे में बता दो जिसकी हमें ज़रूरत है और कैमरा कैसे चलेगा, यह सब अच्छे से समझा दो। अनिकेत ने सारी बात सुमति को अच्छे से समझा दी। मोबाइल और कैमरा जो सेट करना और सब कुछ सुमति जल्दी ही समझ गई। ना चाहते हुए भी सुमति को वहाँ जाना पड़ा। सुमति वहाँ जा रही थी तो अनिकेत को लग रहा था जैसे कोई उसकी जान ही ले जा रहा है। सुमति आश्रम पहुंची और वार्डन मैडम के पास जाके रोते हुए बोली, मुझे माफ़ कर दीजिए दीदी, मुझे पता चल गई है मेरी गलती, मेरा कोई नहीं है यहाँ। यहाँ से भागकर मैं भैया भाभी के पास गई, उन्होंने भी मुझे अपने घर से निकाल दिया, मुझे माफ़ कर दीजिए और वापस अपनी शरण में ले लीजिए। सुमति को रोते देखकर वार्डन बोली, तुम जैसी बहुत औरतें यहाँ से और भी भागी हैं, जाती रहती हैं, हमें उन्हें पकड़ने के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं होती, वो खुद ही वापस आ जाती हैं। चलो अच्छा है तुम समझ गई, सब लोगों को ऐसे ही जीना है, इस बात को जितना जल्दी समझ सको समझ लो। सुमति अपने कमरे में गई और कुसुम यह देखकर चौंक गई। तब सुमति बोली, मैंने भी सोचा क्या लड़ाई लड़े, हमारी जिंदगी तो वैसे भी बेरंग है, ये इस नरक में जीना ही है तो यही सही, मैंने भी इस हालत से समझौता कर लिया है। आधी रात को सुमति सबसे बच के वहाँ के कार्यालय में उस कमरे में पहुंची जहाँ सारे दस्तावेज थे। वहाँ पर तला ताला लगा था। सुमति देख कर यह देखकर वापस कमरे की ओर जैसे ही मुड़ी, सामने कुसुम खड़ी थी। सुमति उसे देखकर बुरी तरह डर गई। कुसुम बोली, मुझे शक था तुम वापस सबूत जुटाने आई हो, घबराओ मत, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। सुमति थोड़ा सगु सुमति को यह सुनकर थोड़ा सुकून मिला।
कुसुम ने बोला, इसकी चाबी वार्डन के पास रहती है, जैसा बोलती हूँ तुम वैसा करती जाओ। बस सुमति ने हाँ में सिर हिला दिया। सुमति और कुसुम दोनों कमरे में वापस आ गईं। तब कुसुम बोली, तुम यहीं रुको, मैं चाबी लेके आती हूँ। कुसुम वार्डन मैडम के कमरे में गई, दरवाज़ा खटखटाया। थोड़ी देर में कमरे का दरवाज़ा खुला। वो नींद में बोली, क्या हुआ, इतनी रात को कहाँ आफत आ गई? कुसुम बोली, मैडम सुमति की तबीयत ठीक नहीं है, उसको बहुत उल्टियाँ हो रही है, कोई दवा हो तो दे दो। वार्डन मुंह बनाते हुए बोली, फर्स्ट एड बॉक्स तो ऑफिस में है, अब इतनी रात को कौन जाए, ये लो चाबियां, ऑफिस खोलकर दवा ले लेना और वापस लाके यहीं रख देना। कुसुम चाबियों का गुच्छा लेके तेजी से सुमति के पास गई। सुमति चाबियां देखकर खुशी से उसने पूछा, कैसे मिली? कुसुम ने सारी बात कह सुनाई। दोनों कार्यालय में पहुंची। सुमति को अंदर भेजकर कुसुम दरवाजे पर पहरा देने लगी। अनिकेत ने जैसा बताया सुमति ने वैसे ही पेपरों की फोटो ले ली और कुछ फाइल साथ में ले ली। जल्दी जल, जल्दी से बाहर आ गई। कुसुम ने दरवाजा में जो जल्दी से ताला लगा दिया और ताला लगाकर चाबी मैडम के पास रखाई और डर के मारे दोनों को पसीना आ रहा था। सुमति ने बताया, अब ये फाइल अनिकेत के पास पहुंचानी है। अगले दिन कुसुम सुमति को लेकर वार्डन मैडम के पास पहुंची और बोली, मैडम सुमति को दवाई से भी आराम नहीं हो रहा है, उसको लेकर डॉक्टर के पास जा सकती हूँ? वार्डन मैडम बोली, हाँ जाओ, पर जल्दी आना। ठीक है बोल कर कुसुम और सुमति नैना की संस्था पहुंची, जहां अनिकेत पहले से मौजूद था। वहां फाइल और पेपर अनिकेत को दे दिए। अनिकेत ने खुशी से बोला, वेल डन सुमति। कुछ देर बाद बात करने के बाद सुमति और कुसुम आश्रम के लिए निकल पड़ी। पीछे से अनिकेत ने आवाज लगाई, सुमति। सुमति ने पीछे मुड़कर देखने लगी और उन्होंने बोला, अपना ध्यान रखना। सुमति मुस्कुराते हुए हाँ में गर्दन हिला दी। रास्ते में कुसुम बार बार सुमति के चेहरे को देख रही थी। सुमति यह देखकर जो कुसुम से पूछा, क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? कुसुम थोड़ा मुस्कुरा कर बोली, अनिकेत बाबू की आंखें देखी। सुमति आश्चर्य से बोली, मतलब? कुसुम बोली, वो तुम्हें चाहते हैं। इतना सुन सुन जो सुमति चौंक गई, बोली, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, वो हमें गांव से जानते हैं, वो तो वकील होने के नाते हमारी मदद कर रहे हैं। बस कुसुम बोली, देखा नहीं कैसे उन्होंने बोला सुमति अपना ध्यान रखना। सुमति ने कुसुम का मुंह बंद करते हुए बोला, बस अब और कुछ नहीं बोलो। कुसुम मुस्कुरा रही थी। दोनों आश्रम पहुंची। वार्डन मैडम ने कुसुम से बोला, सुमति को ऑफिस में भेजो, कुछ बात करनी है। सुमति ने देखा वहां दोनों लड़के जो बस से औरतों को लेकर जाते थे वार्डन मैडम के ऑफिस में बैठे हुए थे। सुमति ने अपना माइक्रोफोन ऑन कर लिया था और ऑफिस में गई। तब वार्डन मैडम ने बोला, तो सुमति, इस बार तुम्हें बस से जाना है, पिछली बार बहुत नुकसान कर दिया तुमने, सेठ जी बहुत गुस्सा थे। सुमति बोली, हाँ मैडम मैं चलूंगी और कहाँ जा सकती हूँ, पर सेठ जी कौन है जिन्हें मैंने नाराज कर दिया था? वो बोली, तुम सेठ जी को नहीं जानती? सेठ गिरवर जी वही तो इन सब के करता धरता है, सिर्फ इसी शहर में नहीं, जहाँ जहाँ उनके आश्रम है सब जगह यह होता है। सुमति के कैमरे में सब रिकॉर्ड हो रहा था, जो सीधे अनिकेत अपने लैपटॉप में देखकर रिकॉर्ड कर रहा था। सुमति ने बहुत मेहनत और कठिनाई से बहुत से सबूत जुटा लिए थे। आधी रात को बस की आवाज़ से सुमति की आंख खुली तो सुमति ने झट से कैमरा ऑन करके बस के पास छुप गई। छुपते छुपाते पहुंची। उसने देखा तो बस से किसी सफ़ेद कपड़े में लिपटी कोई लाश निकालकर बगीचे के ओर ले जा रहे थे। सुमति उनका पीछा करने लगी। बगीचे में पहुंचकर उसने देखा उसे वहीं दफना रहे हैं। सुमति के हाथ पांव फूल गए। उस समय उसे बहुत डर लग रहा था। वहां से बचकर सीधे कमरे में जाकर लेट गई। कुसुम ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो चौंक गई। कुसुम को देखकर वह उससे लिपट कर रोने लगी। कुसुम ने पूछा, बता तो कहाँ गई थी, क्या हुआ? सुमति ने सारी बात बताई। कुसुम बोली, हाँ, यहाँ अगर कोई ज्यादा उम्र का हो जाए या गर्भ ठहर जाए तो मार के उसे बगीचे में गाड़ देते हैं। सुमति ने आंसू साफ करते हुए बोला, कुछ भी हो जाए इन्हें नहीं छोड़ूंगी, सबको इंसाफ दिलाऊंगी। कुसुम ने बोला, कल तो शनिवार है, तुम सुबह ही यहाँ से चली जाना। सुमति बोली, नहीं, मैं भी साथ जाऊंगी, रंगे हाथ पकड़वाना है इन्हें, पहले ही अनिकेत को बता दूंगी, वो पुलिस को लेके होटल आ जाएंगे, साथ ही उन लोगों को भी पकड़ेंगे जो इन सबको बढ़ावा देते हैं। अगले दिन सुमति ने ऐसे ही किया, अपने फोन का जीपीएस चालू कर दिया और फोन अपने आंचल में छुपाकर बस में बैठ गई। सुमति और कुसुम बहुत घबरा रही थी। इस बार किसी दूसरे होटल पहुंचे थे। सबको एक एक करके कमरे में भेजा जा रहा था। सुमति बेसब्री से अनिकेत का इंतजार कर रही थी। सुमति को एक कमरे में भेजा गया। सुमति का डर बढ़ते जा रहा था। कमरे में सुमति पहुंची तो वहां एक आदमी शराब लेके बैठा पी रहा था। सुमति को देखकर बोला, सुंदर, अति सुंदर, और सुमति की ओर बढ़ा। सुमति परिस्थितियां संभालते हुए बोली, इतनी भी क्या जल्दी है, मेरे हाथों से भी तो जाम पी लें। और यह सुन आदमी के चेहरे पर खुशी छा गई। वह सुमति के माथे पर चिंता की लकीरें उभर आईं। वो सोच रही थी, अभी तक अनिकेत क्यों नहीं आया। थोड़ी देर में शराब खत्म हो गई। वो सुमति की ओर बढ़ा। सुमति अब बहुत ज्यादा घबरा गई और कमरे में बचने के लिए भागने लगी। उस आदमी ने सुमति का हाथ जोर से पकड़ा। सुमति रोने लगी। इतने में तेजी से दरवाजा खुला। सामने पुलिस और अनिकेत खड़ा था। पुलिस को देखकर आदमी भागने की कोशिश करने लगा। अनिकेत सुमति के पास पहुंचा तो सुमति अनिकेत से लिपट कर रोने लगी। घबराहट में उसे ध्यान ही नहीं रहा कि वो कब अनिकेत से लिपट गई।
अनिकेत ने उसे चुप कराया। तब सुमति झटके से अनिकेत से अलग हुई। अनिकेत ने बोला, माफ करना, थोड़ी देर हो गई मुझे। सुमति सुमति को लेकर वह कमरे में पहुंचा जहां वो अनिकेत के मम्मी पापा से पहली बार मिली। सुमति ने दोनों लोगों के पैर छुए। मम्मी ने गले लगाते हुए बोला, मैं भी तुम्हारी माँ जैसी हूँ बेटा। नैना ने जल्दी सुमति के लिए पानी मंगवाया। सुमति पानी पी के सारी बात सबको बताने लगी कि ये सब बस यहीं नहीं बल्कि और शहरों में भी जहाँ जहाँ इनके आश्रम है सब जगह चल रहा है और हर जगह जवान विधवा को ही आश्रम में रखते हैं, नहीं तो मार के बगीचे में दफना देते हैं। अनिकेत बोला, हाँ मैंने रजत जो पुलिस था उसको बताया है, वो कल वहाँ खुदाई कराएंगे। बेटा तुम बहुत बहादुर हो, तुम सबको जरूर इंसाफ मिलेगा। अगले दिन अनिकेत केस फाइल कर दी और जो कि पूरे शहर में हंगामा मच गया। पापा के पास गिरवर का फोन आया और बोले कि देखो अभी तुमने हमारी दोस्ती देखी है, दुश्मनी नहीं। ऐसे ही सुमति को भी बहुत धमकियां मिली, पर सुमति ने साहस नहीं छोड़ा। पहली सुनवाई में सुमति का पक्ष मजबूत रहा। बगीचे की खुदाई से बहुत से नरकंकाल निकले। आश्रम के पेपर के अनुसार वहां बहुत सी महिलाओं ने आश्रय लिया था, पर अब उनमें से कुछ का कुछ भी पता नहीं था वो कहाँ गायब हो गई। बस अब एक ही परेशानी थी, कुसुम के अतिरिक्त कोई भी महिला गिरवर के खिलाफ नहीं बोली। सुमति ने बहुत समझाया पर कोई औरत नहीं मानी। सुमति उन्हें समझा रही थी गवाही देने को यही मौका है खुद को और बाकी महिलाओं को इस दलदल से निकालने का। वह महिलाएं बोली, हमारी किस्मत में यही लिखा है। सुमति गुस्से में बोली, भगवान भी उनकी मदद करता है जो खुद की मदद के लिए तैयार हों। और तो मजबूर नहीं होती, उनकी सोच उन्हें मजबूर बनाती है। किस बात का डर है? उनके खिलाफ बोलो या ना बोलो, एक उम्र के बाद वैसे भी वे तुम्हें मार ही देंगे। अब निर्णय सब आपके हाथ में है। सुमति वहां से चली गई। अगली सुनवाई में सुमति का पक्ष कमजोर पड़ रहा था। तभी आश्रम की महिलाएं एकजुट होकर आईं और गिरवर के खिलाफ गवाही दी। सुमति यह देखकर बहुत खुश थी। शहर में नारी सम्मान और नारी शक्ति जैसी कई संस्थाओं की महिलाओं ने आश्रम की महिलाओं के संग गिरवर के खिलाफ रैली निकाली। यह देखकर दूसरे शहर के गिरवर द्वारा चलाई जा रहे आश्रम की महिलाएं सामने आईं और गवाही दी। इन सब में गिरवर को काले काम और काला धन का पता चला, जिससे और भी शहर के बहुत से लोग शामिल थे। सुमति के पास फोन आया। फोन वार्डन मैडम का था। वो सुमति से माफी मांग रही थी। सुमति बोली, अगर आप एक पुरुष होती तो माफ कर। सुमति के पक्ष में फैसला हुआ। गिरवर को उम्र कैद हुई। उसकी सभी संपत्ति सरकार द्वारा जब्त कर ली गई। सभी महिलाओं ने उत्सव के रूप में इसे मनाया। सभी महिलाओं को सरकारी आश्रम भेज दिया गया। उन्हें स्वावलंबी बनाने की शिक्षा दी गई।
अब वो भी समूह में कार्य करके आत्मनिर्भर और सम्मान का जीवन जीती हैं। सुमति उन सबसे मिलने आती जाती रहती है। कुसुम सुमति को देखकर बोली, भगवान का पता नहीं किस रूप में आके मदद कर जाए। करीब एक महीने बाद पता चला गिरवर ने बदनामी से परेशान होकर जेल में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। सुमति नैना भाभी के संस्था में रहकर काम कर रही है और अपनी पढ़ाई पूरी करने लगी और महिला अध्यक्ष बनकर महिलाओं के सम्मान और अधिकारों के लिए बहुत काम किए, जिसे सरकार द्वारा सम्मानित भी किया गया। लेकिन सुमति ने अपना वही साधारण जीवन रखा। संस्था में रहना, काम करना। अनिकेत को नैना ने कई बार बोला सुमति से शादी के लिए पूछने को, पर अनिकेत की हिम्मत नहीं होती थी। नैना ने परी के जन्मदिन पर सुमति को घर बुलाया। सुमति घर पहुंचकर नैना की मदद करने लगी। नैना ने सुमति से अनिकेत को बुलाने के लिए भेजा। सुमति अनिकेत के कमरे में पहली बार गई। उसने देखा वहां बहुत सी पेंटिंग रखी थी। सुमति सबको देखने लगी, तब कि उसकी नज़र एक पेंटिंग पर पड़ी जो कपड़े से ढकी हुई थी। उसने वो कपड़ा हटाया तो चौंक गई। वो तस्वीर सुमति की थी जब वो गांव में भजन गाने के लिए सर पे दुपट्टा रख के बैठी थी। तभी अनिकेत के आने की आहट हुई। सुमति ने उसे कपड़े से ढक दूसरी पेंटिंग देखने लगी। अनिकेत के कमरे में आते ही सुमति बोली, वो नैना भाभी ने आपको नीचे बुलाया है। अनिकेत बोला, हाँ मैं अभी आता हूँ। तकिए के नीचे कार की चाबी है, जरा भैया को दे देना। इतना बोल के अनिकेत अलमारी से कपड़े निकाल कर नहाने लगा, नहाने चला गया। सुमति ने जैसे ही तकिया हटाया तो देखा चाबी के साथ एक पायल भी रखी थी। सुमति उसे हाथ में लेके देखने लगी। अनिकेत यह देखकर चौंक गया। सुमति वो पायल दिखाते हुए बोली, यह पायल तो अब तक आपके पास है, वो भी तकिए के नीचे। अनिकेत हड़बड़ा गया। सुमति ने फिर पेंटिंग भी दिखाई। अनिकेत कुछ बोल नहीं पा रहा था। थोड़ी देर चुप रहने के बाद अनिकेत बोला, हाँ सुमति, जब से तुम्हें पहली बार देखा था मैं तुम्हें चाहने लगा था। तुम्हें देखने के बाद एक पल के लिए भी मैं तुम्हें नहीं भूल सका और ना ही किसी और को कभी चाहा। सुमति मुंह नीचे करके सब सुन रही थी। तभी नैना भाभी और मम्मी के साथ जो कमरे में आ गईं और हाथ में कुछ सामान भी था। अनिकेत और सुमति को देखकर कुछ हद तक समझ गई थी कि अनिकेत ने अपने दिल की बात ही कह दी है। सुमति उन्हें देखकर हड़बड़ा गई और बोली, भाभी मैं आ ही रही थी। मम्मी बोली, हाँ हाँ आ जाना, पहले तैयार हो जाओ। सुमति बोली, मैं तो तैयार हूँ, तो सफ़ेद साड़ी ही तो पहननी होती है हमें। नैना और माँ मुस्कुराते हुए बोली, सामान खोल के देख लो, जिसमें लाल साड़ी, चूड़ियाँ और श्रृंगार का सामान था। वो आश्चर्य से दोनों की तरफ देख रही थी। माँ ने सुमति के सर पर हाथ रखकर बोली, मैं तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहती हूँ, अगर तुम्हें कोई आपत्ति ना हो तो यह सब पहन लो, आज ही हम तुम दोनों की सगाई कर देंगे। सुमति आंखों में आंसू लिए बोली, आप लोगों के वैसे ही मुझ पर बहुत एहसान है हम पर, लेकिन मैं विधवा लोग मुझे सब अपशगुनी बोलते हैं। माँ बोली, इतनी महिलाओं को इंसाफ दिलाया है तो तुम तो उनके लिए भगवान का रूप हो। अब सगुन अपशगुन नहीं। सुमति मम्मी के गले लगकर रोने लगी। नैना पास आके बोली तो चलो देवर, देवरानी जी तैयार होना, अब आपका बेरंगा सिंदौरा रंगों से सजने वाला है। माँ ने अनिकेत से बोली, जल्दी तैयार हो जा, नीचे आ जाना। नैना ने सुमति को बहुत सुंदर से सजाया। जब नीचे हॉल में पहुंची तो लवकुश दोनों बुआ बोलते हुए सुमति से चिपट गए। मुकेश भैया और भाभी भी सामने खड़ी थी। नैना ने बताया, पापा जी ने पहले ही इनसे बात कर ली थी और इन्हें यहाँ बुला लिया था। सुमति की सगाई होने के बाद लोगों के मन से सगुन और अपसगुन का भ्रम मिटाने के लिए सुमति ने अपनी शादी में सभी विधवा महिलाओं को बुलाया। सुमति की शादी बहुत धूमधाम से हुई। सुमति की मांग खूबसूरत सिंदौरा से फिर भरी गई। शादी के बाद सुमति ने खुद के रुपए से अपने गांव का घर वापस खरीद कर माँ और बाबूजी की फोटो लगाई और जब भी समय मिलता है अपने मायके समझकर वहां चली जाती थी और माँ बाबूजी को महसूस करती थी। सुमति ने विधवा महिलाएं जो चाहती थी कि उनकी शादी कराई जाए, उन महिलाओं से बोला, परिवार सीमित रखना, अनाथ आश्रम से एक एक बच्चे गोद जरूर लेना। सुमति ने महिलाओं के ऊपर बहुत से लेख लिखे। कभी सोचा है विधवा आश्रम तो होता है, लेकिन कभी भी विदुर आश्रम नहीं होता। ऐसा नहीं है समाज में विदुर नहीं होते या कम होते, पर विदुर के लिए समाज में इतने नियम नहीं है। जो दूसरी शादी कर सकते हैं उन्हें सफेद रंग नहीं पहनना होता, ना कोई उन्हें अपशगुनी मानता है, क्योंकि उन्हें किसी सहारे की जरूरत नहीं होती। उनमें पर विधवा जैसे कई नियम लागू नहीं होते। महिलाओं को इतना शिक्षित और आत्मनिर्भर बनना चाहिए वे किसी भी परिस्थिति में खुद को स्वयं संभाल सकें। किसी को इतना हक ना दें कि वह आके आपकी मजबूरी का फायदा उठा सके। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।